Hello friend, very good evening. मैं Ayushi Mishra GradePlus Academy में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। तो यहाँ पर आज का जो हमारा टॉपिक होने वाला है वो आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे, solar system. Most important topic, most interesting topic भी यहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर हम फाउंडेशन बैच 3.0, यहाँ पर हमारा जो फाउंडेशन बैच है यहाँ पर 3.0 उसको लेकर यहाँ पर हम लोग चल रहे हैं। यानी कि मैं आयुषी मिश्रा आपके साथ यहाँ पर फाउंडेशन बैच Geography, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर हम लोग करेंगे, ठीक है। तो चलिए, अगर हम सबसे पहले अभी आने वाले लेक्चर्स की बात करते हैं या फिर क्लास की बात करते हैं, तो अभी आज ये हमारा फोर्थ लेक्चर है आफ्टर इंट्रो क्लास। अगर अभी तक के आने वाली क्लासों की बात करें तो हमने यहाँ पर देखा था कि यूनिवर्स, ठीक है, यूनिवर्स से रिलेटेड कुछ फैक्ट देखे थे। फिर उसके बाद हमने क्या देखा था कि यूनिवर्स की जो रिलेटेड जो थ्योरियां हैं, जिसमें हमने सबसे अधिक किसको, बिग बैंग के बारे में आपको बताया था और एक्सप्लेन किया था कि हाँ, बिग बैंग की जो थ्योरी है वो सबसे अधिक यहाँ चर्चित या फिर सबसे अधिक सक्सेसफुल मतलब उसमें थ्योरी में मानी जाती है, जो कि जॉर्ज लेमेंटियर की थी, जो कि एक जर्मनी के साइंटिस्ट थे, ठीक है, ये देखा था। फिर हमने कल की क्लास में देखा था कि कुछ ब्रह्मांडीय पिंड के बारे में बात करी थी। ब्रह्मांडीय पिंड हमारे, जैसे कि हमने तारों की बात करी थी, तारों के बाद हमने क्वासेर की बात करी थी, क्वासेर के बाद हमने क्या किया था, निहारिका की और डार्क मैटर की बात करी थी। उसके बाद हमारा जो टॉपिक आज हम जिस पे बात करेंगे वो हमारा Solar System से रिलेटेड होगा पूरा टॉपिक, ठीक है। तो पहले कल की क्लास का रिवीजन करते हैं। सबसे पहले तो कल अगर ब्रह्मांड, जब बिग बैंग की थ्योरी हो गई थी तो उसके बाद कुछ ब्रह्मांडीय पिंड बचे थे, उन पर हम लोग यहाँ पर बात कर रहे थे। तो जो सबसे पहला था वो था हमारे तारे। तारे की अगर हम लोग बात करते हैं कि तारे का निर्माण कैसे हुआ, तो तारे का निर्माण जो हमारी आकाश गंगा है, ठीक है, आकाश गंगा या फिर जो गैलेक्सी है, उनमें पाए जाने वाले धूल के कणों से इनका निर्माण हुआ, ठीक है। जब उनका निर्माण हो जाता है तारों का, तो तारों का, तारे जो है कई स्टेज से होकर गुजरते हैं और लास्ट में या तो वो ब्लैक होल में परिवर्तित हो जाते हैं या फिर हमारे किसमें, व्हाइट ड्वार्फ में भी परिवर्तित हो जाते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग तारे के जीवन चक्र की अगर एक बार फास्ट रिवीजन कर लेते हैं, तो हमने आपको बताया था कि जो तारे का जो निर्माण होता है सबसे पहले प्रोटो स्टार बनता है। प्रोटो स्टार कैसे बनता है? प्रोटो स्टार हमारा यहाँ पर बनता है कि जब हमारे गैलेक्सी में जो धूल के कण और हाइड्रोजन जो होते हैं वो आपस में क्या होती है, संघनित होती है, कंडेंसेशन होता है उसमें, तो हमारा क्या बन जाता है, स्टार बन जाता है। जब इसी, जब आगे चल के यहाँ पर हाइड्रोजन जो है आपस में टकराने लगते हैं और हीलियम में कन्वर्ट हो जाते हैं, यानी कि हाइड्रोजन के चा, हमारे चार अणु जब हीलियम का एक परमाणु बनाता है तो वो हमारा क्या करता है, ऊर्जा विमुक्त करता है। तो उससे क्या होता है कि हमारी जो एनर्जी होती है किसकी, आ, तारे की, तो वो वहां पर क्या बन जाता है, स्टार बन जाता है। और स्टार में हमने आपको बताया था अपने स्वयं का प्रकाश होता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन से हीलियम बनने की प्रोसेस लगातार चल रही होती है। इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, नाभिकीय संलयन बोलते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद जब धीरे धीरे यहाँ पर हाइड्रोजन से हीलियम कन्वर्ट होना यहाँ पर हमारा खत्म होने लगता है, यानी कि यहाँ पर हमारी जो हाइड्रोजन से हीलियम जो है वो हमारा बनना खत्म हो जाता है, तो फिर क्या होता है, यहाँ पर हम देखते हैं कि हमारा जो तारा है वो कैसा हो जाता है, रेड कलर में बदलने लगता है। जब आपको पता है किसी चीज़ की लौ बहुत अधिक मतलब बहुत स्लो हो जाती है तो वो धीरे धीरे रेड कलर में होने लगता है कन्वर्ट, ठीक है। और फिर यहाँ पर अगर वो उसका द्रव्यमान 1.44 से यानी कि हमारे सौरिक द्रव्यमान से अगर अधिक होता है तो वो क्या होता है, ब्लैक होल में परिवर्तित हो जाता है। अगर 1.44 से अगर कम होता है यहाँ पर, ठीक है, यानी कि सौरिक द्रव्यमान से हमारा कम द्रव्यमान होता है तो वहां पर वो किसमें, व्हाइट ड्वार्फ में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये तारे का जीवन चक्र था। तारों में अपनी ऊर्जा, खुद की ऊर्जा होती है, नाभिकीय संलयन के द्वारा सूर्य की तरह होती है। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट तारे के बाद जो टॉपिक था कल हमारा, उसके बाद हमारा क्या था, क्वासेर था। क्वासेर की अगर बात करी जाए तो क्वासेर हमारे जो होते हैं वो आकाश गंगा से छोटे पार्ट होते हैं, ठीक है। किससे, आकाश गंगा से छोटे पार्ट होते हैं, यानी कि जैसी हमारी गैलेक्सियां होती हैं उन्हीं की तरह, और गैलेक्सियां हमारी क्या होती है, ग्रुप ऑफ स्टार होती है, ठीक है। हमने आपको बताया था कि जब तारों का जो समूह होता है वो हमारा क्या कहलाता है, आकाश गंगा कहलाता है। आकाश गंगा का जो समूह होता है वो हमारा क्या कहलाता है, ब्रह्मांड कहलाता है, ठीक है। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि हम अगर हम बात करते हैं यहाँ पर क्वासेर की, तो क्वासेर क्या है, आकाश गंगा से पाए जाने वाले छोटे हमारे यहाँ पर तत्व हैं, ठीक है। फिर हमारा क्या आया था, डार्क मैटर आया था। डार्क मैटर की अगर बात कर रहे थे हम लोग तो डार्क मैटर हमारा क्या था, यूनिवर्स में पाए जाने वाले जो भी हम, यूनिवर्स हमारा इतना बड़ा है, इतना विशाल है, आप सभी को पता है, ठीक है। उसमें कहीं पर भी हम लोग बहुत 1.11 में कहीं पर यहाँ पर उपस्थित है हमारा Solar System, उसमें हमारी पृथ्वी है, उसमें कहीं हम है, ठीक है। तो अगर डार्क मैटर की बात करते हैं तो जो हमें ब्रह्मांड में पूरा काला, जिसको हम देख नहीं पाते इंडिविजुअली कि ये क्या है, क्या चीज है, वो हमारा क्या होता है, डार्क मैटर होता है, जो कि 90 टू 95% होता है। सिर्फ 5% में हमारी गैलेक्सियां उपस्थित हैं। तो आप समझ सकते होंगे कि हमारे डार्क मैटर की जो संरचना है या फिर उपस्थिति है कितनी अधिक है हमारे किसमें, यूनिवर्स में, जो कि 90 टू 95% होता है। 5% में हमारा क्या था, पूरा यूनिवर्स था। फिर हमने बात करी थी नेबुला या फिर निहारिका की। तो निहारिका हमारा क्या है, निहारिका भी धूल और इन्हीं के कणों से, क्योंकि ये सारी ही चीजें अगर हम ग्रहों की बात करें या अपने पूरे Solar System में जो हमारे ग्रह उपस्थित हैं या फिर गैलेक्सियों की बात करें तो ये कैसे उपस्थित हुआ, हमने आपको बताया था ये बिग बैंग की थ्योरी में कि एक बार ब्रह्मांड को भी देख लेते हैं, अच्छे से रिपीट कर लेते हैं कि ब्रह्मांड हमने आपको बताया था एक आकाशीय पिंड था जो कि भारी तत्वों और गैसों से मिलकर बना था। बहुत ताप और दाब के कारण उसमें क्या हुआ, रिएक्शन हुआ और वो हमारा क्या होता है, फट जाता है और बहुत सारी चीजों में या फिर बहुत सारे तत्व में यहाँ पर बन जाता है। जैसे ही उसमें क्या होता है हमारे कि जैसे ही हमारा जो पिंड था, अग्निपिंड था जो हमारे ब्रह्मांड बनने से पहले, जैसे ही वो फूटता है तो हम देखते हैं कि यहाँ पर हमारे ग्रह उपग्रह सारे ही, मतलब जैसे ही विस्फोट होगा तो हमारा क्या होगा, ग्रह उपग्रह सारे बन जाते हैं। और सबसे पहले हमारा क्या बनता है, आकाशगंगा या फिर गैलेक्सी बनती है, ठीक है। फिर गैलेक्सी में आपस में रिएक्शन होने पर गैसों में हमारा Solar System बनता है। हमारी गैलेक्सी का क्या नाम है, निहारिका, ठीक है, सॉरी हमारी, माफ करिएगा, हमारी गैलेक्सी का क्या नाम है, मंदाकिनी या फिर मिल्की वे जिसे हम लोग English में कहते हैं, और हमारा ये सर्पिलाकार संरचना में है, ठीक है। तो अभी आप समझ गए होंगे, आज मैंने आपको फिर से पूरा रिवीजन कर दिया अभी तक की ज्योग्राफी का। तो चलिए आज का जो हमारा पार्ट है Solar System, हम लोग उसको स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। अभी मुझे लगता है आप सभी को अच्छे से पूरा रिवीजन हो गया होगा, ठीक है। तो सभी लोग एक बार जरा सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। सभी लोग जो है सेशन को एक बार क्या कर दीजिएगा, लाइक और शेयर यहाँ पर करते जाइएगा। फिर अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर Solar System की, तो अगर हम Solar System में अपना पहला Solar System में अगर हम लोग पहला अपना पार्ट देखते हैं तो आज हम बात करने वाले हैं क्या, कुछ फैक्ट, कुछ फैक्ट थे, ठीक है। क्या थे, कुछ फैक्ट थे जो कि हमारे किससे रिलेटेड है, मिल्की वे या फिर आकाश गंगा से रिलेटेड है, ठीक है। तो आकाश गंगा के केंद्र को हम लोग क्या बोलते हैं, बल्ज बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, बल्ज बोलते हैं। याद रखिएगा, अगर आकाश गंगा हमने आपको बताया था मिल्की वे जो कि सर्पिलाकार की होती है, अगर उसके केंद्र की बात करें जहां पर सबसे अधिक क्या होगी, एनर्जी होगी, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पर बल्ज बोल रहे हैं। हिंदी और English दोनों में ही हमारा क्या होगा, ये बल्ज होगा, ठीक है। क्या होगा, बल्ज यहाँ पर इसको हम लोग बोलेंगे। बल्ज में तारों का सर्वाधिक क्या होता है, संकीर्णन होता है, यानी कि संकीर्णन मतलब कि सबसे अधिक हमारी क्या होती है, एनर्जी प्रोड्यूस होती है। क्यों होती है, क्योंकि जो है यहाँ पर हमारी सबसे ज्यादा क्या चल रहा होता है, नाभिकीय संलयन की क्रिया हमारी बराबर कंटिन्यूअसली बहुत अधिक मात्रा में चल रही होती है। हमारी आकाशगंगा का नाम, ये फैक्ट मुझे लगता है कि आप, आप सभी लोग जान चुके होंगे कि हमारी आकाशगंगा का क्या नाम है, मिल्की वे या फिर मंदाकिनी यहाँ पर है। Our Milky Way is named is क्या है, हमारा मंदाकिनी है। अब चलिए एक फैक्ट बहुत अच्छा ये देख रहे होंगे कि एंड्रोमेडा हमारी आकाश गंगा के सबसे निकटतम आकाश गंगा है, ठीक है। हमारी आकाश गंगा है जिसका नाम क्या है, मंदाकिनी है। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि मंदाकिनी के पास की हमारी कौन सी मिल्की, हमारा क्या है, मिल्की वे है, तो आप बता सकते हैं कि जो हमारी आकाश गंगा यानी मंदाकिनी के पास की सबसे जो नियरेस्ट मिल्की वे है वो क्या है, एंड्रोमेडा है, ठीक है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा जाता है कि एंड्रोमेडा जो है हमारी कहाँ पर पाई जाती है, तो आप उसकी लोकेशन या फिर सबसे पास की मंदाकिनी के पास सबसे पास की हमारी क्या पूछी जाती है, अगर मिल्की वे या फिर आकाश गंगा, तो आप बता सकते हैं क्या होगी, एंड्रोमेडा होगी, ठीक है। अरियन नेबुला हमारी आकाश गंगा के सबसे शीतल और सबसे चमकीले हैं तारे हैं, ठीक है। क्या है, सबसे शीतल और सबसे चमकीले तारे अगर हम बात करेंगे तो हमारे क्या होंगे, अरियन नेबुला होंगे। तो यहाँ पर क्या क्या फैक्ट निकल के आ रहे हैं, आकाश गंगा के या, आ, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बल्ज बोलते हैं, ठीक है। आकाश गंगा के जो केंद्र होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, बल्ज बोलते हैं। बल्ज में तारों का जो है संकेंद्रण सबसे अधिक होता है। हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है, मंदाकिनी है। और मंदाकिनी के पास पाई जाने वाली सबसे निकटतम आकाश गंगा क्या है, एंड्रोमेटा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, एंड्रोमेटा है, ठीक है। फिर अरियन नेबुला जो है वो हमारे आकाश गंगा के सबसे शीतल और सबसे कैसे ठंडे तारे हैं, याद रखिएगा, ठीक है। सबसे शीतल और सबसे चमकीले, ठीक है, शीतल यानी कि ठंडे ही हो जाएगा। तो अरियन नेबुला, एंड्रोमेटा यहाँ पर आप लोग क्लियर कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये स्लाइड आपकी क्लियर होती है। फिर उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड में, यहाँ पर हमारा फिर से जो फैक्ट चल रहे हैं, हमारी आकाशगंगा का व्यास कितना है, ये हमारी आकाशगंगा का जो हमारा व्यास है वो कितना है, एक लाख प्रकाश वर्ष है, ठीक है। प्रकाश वर्ष क्या होता है, एक वर्ष में जो सूर्य द्वारा चली, सूर्य के प्रकाश द्वारा तय की गई जो दूरी होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, लाइट ईयर या फिर प्रकाश वर्ष यहाँ पर कहते हैं, ठीक है। तो हमारा diameter of our Milky Way approximately कितना होगा यहाँ पर, एक लाख प्रकाश वर्ष यहाँ पर होगा। सूर्य हमारी जो है आकाश गंगा का क्या है, एक तारा है। क्या है, हमारी आकाश गंगा का एक तारा है। तो सूर्य जो है वो क्या है, एक तारा है। तारा है, ये चीज आप बहुत पहले से भी पढ़ रहे होंगे कि हमारी जो आकाश गंगा है, आ, हम मतलब सूर्य जो है उसको क्या बोलते हैं, हम एक तारा बोलते हैं। और एक तारा क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें बराबर कंटिन्यूअसली क्या होता है, नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है, इसमें स्वयं का प्रकाश होता है, ठीक है। जिस तरीके से तारों में नाभिकीय संलयन के द्वारा स्वयं का प्रकाश उत्पन्न होता है, उसी प्रकार से यहाँ पर हमारा सूर्य में भी स्वयं का प्रकाश होता है। किस कारण, नाभिकीय संलयन के द्वारा। अगर आपसे पूछा जाए कि ग्रहों की जो ऊर्जा होती है, आगे इस पे भी बात करेंगे, तो याद रखिएगा ग्रहों में स्वयं की ऊर्जा नहीं होती है, यानी संलयन की क्रिया नहीं होती है, यानी हाइड्रोजन से हीलियम में कन्वर्जन यहाँ पर नहीं होता है। तो याद रखिएगा वो सूरज के प्रकाश से ही चमकते हैं, उनमें स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, ठीक है, तारों और हमारे सूर्य की तरह। तो सूर्य हमारी आकाश गंगा का क्या है, एक तारा है। सूर्य का निकटतम तारा कौन सा है? अब सूर्य तो एक तारा ही है, पर अगर क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि सूर्य का सबसे निकटतम तारा कौन सा है, तो यहाँ पर आप बता पाएंगे कि हमारा कौन सा है, प्रॉक्सिमा है, ठीक है। प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो है वो क्या है, हमारी प्रॉक्सिमा सेंचुरी जो है वो हमारे सूर्य के पास का सबसे आ, क्या है, सबसे पास का तारा है। याद रखिएगा सबसे पास का या फिर सबसे निकटतम इसको दे, the nearest star of the sun is the हमारा क्या हो जाएगा, प्रोक्सिमा हमारा सेंचुरी हो जाएगा। पृथ्वी से रात्रि में दिखाई पड़ने वाला सर्वाधिक चमकीला जो हमारा तारा है, ठीक है। अब पृथ्वी की बात हो रही है, अभी यहाँ पर किसकी बात हो रही थी कि तारे सूर्य से सबसे निकटतम का तारा कौन सा है, तो हमारा कौन सा हो जाएगा, सेंचुरी यहाँ पर हो जाएगा, प्रॉक्सिमा सेंचुरी। पर अगर पूछा जाता है कि पृथ्वी से रात्रि में दिखाई पड़ने वाला सर्वाधिक चमकीला तारा कौन सा है, तो याद रखिएगा इसका नाम आप लोगों ने सुना भी होगा, साइरस और डॉग स्टार, ठीक है। क्या होगा, डॉग स्टार यहाँ पर जो है हमारा सबसे नियरेस्ट क्या है, सबसे चमकीला और हमें क्या है सबसे पृथ्वी से रात्रि में दिखाई पड़ने वाला सर्वाधिक चमकीला यहाँ पर हमारा तारा है, ठीक है। ये भी आप लोगों ने इसको यहाँ पर देखा होगा, ठीक है, क्लियर हुआ। तो ये फैक्ट यहाँ पर क्लियर हो गया। फिर अगर हम नेक्स्ट की बात करते हैं, नेक्स्ट हमारा क्या आता है, चलिए तो आज से हमारा जो जिस टॉपिक की बात कर रहे थे वो यहाँ से स्टार्ट हो गया आकाशगंगा के कुछ फैक्ट देखने के बाद। अब आता है सौर मंडल, ठीक है। सौर मंडल हमने आपको बताया था कि सौर मंडल की उपस्थिति कहाँ है। सौर मंडल की उपस्थिति जो हमारी आका हम हमारी आकाश गंगा है मंदाकिनी, वहां पर इसकी उपस्थिति है। और अगर बात करते हैं सौर मंडल की, तो सौर मंडल किन किन चीजों से मिलकर बना है यहाँ पर देखते हैं तो सूर्य, ठीक है, ये देखिएगा सूर्य एवं उसके चारों तरफ भ्रमण करने वाले, सौर मंडल किसको कहते हैं यहाँ पर हम लोग उसकी बात कर रहे हैं कि सूर्य एवं उसके चारों तरफ भ्रमण करने वाले क्या क्या ग्रह, उपग्रह, ठीक है, धूमकेतु, उल्काएं और क्षुद्रग्रह संयुक्त रूप से हमारा क्या कहलाती है, सौर मंडल कहलाती है, ठीक है। तो the satellite body such as the planet, satellite, asteroid, comet, meteoroids and the dwarf planet, they are revolve around the sun, ठीक है। क्या करते हैं, सन के चारों ओर जो चक्कर लगाते हैं उनको हम लोग क्या बोलते हैं, Solar System बोलते हैं। तो सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगाने वाले ग्रह, उपग्रह, धूमकेतु, उल्का, जो भी ये संयुक्त रूप से क्या बनाती है, हमारा सौर मंडल या फिर Solar System का निर्माण यहाँ पर करती है। ये उस पॉइंट में लिखा हुआ है। सूर्य जो है सौर मंडल की ऊर्जा और प्रकाश दोनों का ही क्या है, स्रोत है। हमने आपको अभी भी बताया था कि जो हमारे ग्रह उपग्रह जो भी है इनकी चमक या फिर ये जो हमको चमकते हुए दिखते हैं इनकी स्वयं की रोशनी नहीं होती है, ये सूरज की रोशनी के कारण ही हमको चमकते हुए दिखते हैं, ठीक है। और ऐसा क्यों होता है, क्योंकि तारों और सूरज में, और सूरज भी एक तारा ही है, इनमें क्या नाभिकीय संलयन की क्रिया होती है, यानी हाइड्रोजन से हीलियम में हमारा बदलाव जारी रहता है। इसलिए ये पॉइंट लिखा है कि सूर्य सौर मंडल की ऊर्जा और प्रकाश का भी यहाँ पर क्या है, जन्मदाता है, ठीक है। क्या है यहाँ पर, जन्मदाता है। फिर है यहाँ पर सूर्य की ऊर्जा का स्रोत उसके केंद्र में क्या है, हाइड्रोजन परमाणुओं का नाभिकीय संलयन अभिक्रिया द्वारा क्या हीलियम में बदल जाना। तो ये पॉइंट मुझे लगता है अभी आप सभी लोगों को क्लियर हो गया होगा, हम लोग इसको बार बार रिपीट भी कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अब आप लोगों ने जान लिया कि सौर मंडल क्या है, कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाले ग्रह, उपग्रह, धूमकेतु, उल्का ही जो होती है वो संयुक्त रूप से हमारा क्या, हमारा Solar System का निर्माण करती है। यहाँ पर जो ग्रह होंगे आप फिगर में भी देख रहे होंगे, सबसे सन है, ठीक है। सन के बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल और फिर हमारा क्या आ जाता है, बृहस्पति, शनि और फिर अरुण और वरुण। यहाँ पर आप स्थिति देख सकते हो, नेपच्यून है यहाँ पर, हम सॉरी मरकरी है वेन, हमारा, ठीक है, और वीनस है, अर्थ है, मार्स है, जुपिटर है, सैटर्न है, यूरेनस है और नेपच्यून यहाँ पर हमारे Solar System का क्रम यहाँ पर ग्रहों के रूप में है। यहाँ पर हम लोग जब नेक्स्ट क्लास लेंगे तो क्या करेंगे, इंडिविजुअल इन्हीं इन्हीं ग्रहों की एक एक ग्रहों की बात करेंगे, उनकी क्या विशेषता है उनके बारे में भी जानेंगे। तो आज बेसिकली आप पूरा सौर मंडल जान लीजिए कि हाँ, सूरज और इनके चारों ओर सभी तरीके के जो ग्रह हमारे चक्कर लगाते हैं या फिर उपग्रह यानी कि सैटेलाइट, धूमकेतु, कॉमेट, ये एस्टेरॉइड, सारी ही चीजें हमारे सौर मंडल का निर्माण करती हैं। ठीक है, क्लियर हुआ। फिर नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि नेक्स्ट स्लाइड में क्या है, यहाँ पर सूर्य। ठीक है, यहाँ पर सूरज की सबसे पहले बात करते हैं क्योंकि आपने देखा कि सूरज के ही चारों ओर हमारे सारे ग्रह उपग्रह जो है चक्कर लगा रहे हैं। तो एक बार हम लोग सूरज के बारे में भी पढ़ते हैं कि सूरज में ऐसा हमारी संरचना क्या क्या है या फिर ये कैसे इसमें इसका निर्माण होता है। तो हमारा क्या होगा, द सन या फिर सूरज की बात करते हैं। ठीक है, तो अगर सूरज की बात करते हैं यानी कि सूरज की संरचना की बात करते हैं तो यहाँ पर हमको सबसे आंतरिक भाग, जिस तरीके से पृथ्वी का सबसे आंतरिक भाग भी कोर था, उसी तरीके से यहाँ पर हमारा क्या सूरज का भी जो सबसे आ, आंतरिक भाग होगा उसको हम लोग क्या कहते हैं, कोर या फिर क्रोड कहते हैं। ठीक है, फिर हम अगर कहते हैं कि हमारा फोटोस्फीयर कौन सा भाग होता है, यहाँ पर हम अगर बात करते हैं कि यहाँ पर हमारा जो फोटोस्फीयर होता है वो क्या होता है, प्रकाश मंडल किसको कहते हैं, जिनको हम खुली आंखों से यहाँ पर हम लोग या फिर सबसे बाहरी सतह जो होती है वो हमारा क्या होता है, visible part of the sun हमारा। ठीक है, विजिबल जो हमको दिखता है आसानी से उसको हम लोग क्या है बोलते हैं, फोटोस्फीयर बोलते हैं या फिर प्रकाश मंडल। उसके बाद की जो लेयर होगी वो क्या होगी, क्रोमोस्फीयर होगी। ठीक है, उसके बाद सबसे आंतरिक या फिर सबसे बाहतम जो हमारी परत होगी वो क्या होगी, कोरोना होगी। ठीक है, क्या होगी हमारी यहाँ पर, कोरोना होगी। ठीक है, तो यहाँ पर कितनी लेयर बन रही है, अगर सूर्य की स्ट्रक्चर ऑफ सन की बात करते हैं तो यहाँ पर सबसे आंतरिक सतह हमारी क्या होगी, कोर होगी। ठीक है, उसके बाद क्या होगी, फोटोस्फीयर होगी या फिर प्रकाश मंडल होगी। प्रकाश मंडल के बाद प्रकाश मंडल जो है हमको क्या दिखता है, विजुअल पार्ट होता है जो कि हमको दिखाई पड़ता है सूरज में। वो पार्ट अगर हम क्वेश्चन ये भी उठ के आता है कि जो है हम सूर्य का कौन सा भाग देख पाते हैं, तो आप बताएंगे कौन सा भाग, फोटोस्फीयर या फिर हम प्रकाश मंडल को देख पाते हैं। फिर उसके बाद हमारा क्या होगा, क्रोमोस्फीयर होगा। ठीक है, क्रोमोस्फीयर के बाद सबसे बाहरतम परत, ठीक है, जिस प्रकार से सबसे आंतरिक संरचना कोर थी उसी तरीके से सबसे बाहर की जो परत होगी वो क्या होगी, कोरोना होगी। ठीक है, अगर हम सूर्य की बात करते हैं तो आपको पता है कि ये हमारा क्या हाइड्रोजन और क्या हाइड्रोजन के हीलियम में कन्वर्ट होने से बनता है। ठीक है, अगर ये हाइड्रोजन की हीलियम के कन्वर्सेशन से यहाँ पर बनता है तो हम देखेंगे इसमें हाइड्रोजन का परसेंटेज कितना होता है, 75% होता है। ठीक है, अगर हीलियम की बात करते हैं तो हीलियम हमारा 26% होता है। ठीक है, कितना परसेंट होता है, और जो अन्य तत्व होते हैं वो यहाँ पर हमारे आ जाते हैं। तो तीन तरीके के तत्व यहाँ पर हमारे सूरज का निर्माण करते हैं, जिसमें हाइड्रोजन से हीलियम, यही हमारी क्या कहलाती है, संलयन की क्रिया कहलाती है। और संलयन की क्रिया में क्या होता है, हमारा जो है 75% हाइड्रोजन होता है, देन 26% इज हमारा क्या होता है, हीलियम होता है। ठीक है, अब आप ये भी समझ गए हैं कि सूरज की जो संरचना होती है वो भी कैसे कैसे होती है, कोर, फोटोस्फीयर, क्रोमोस्फीयर, देन सबसे लास्ट हमारी क्या होगी, कोरोना होगी, ठीक है। चलिए अभी इसके बारे में और भी बात करेंगे, एक एक करके पूरा इसका भी एक्सप्लेनेशन यहाँ पर हम लोग देखेंगे, ठीक है। ये देख रहे होंगे कि यहाँ पर आपको दिख रहा है कि सबसे बाहरतम जो लेयर है वो हमारी कौन सी होगी, कोरोना होगी, ठीक है, कोरोना होगी। आप यहाँ पर ये देखिए लिखा भी हुआ है, पता नहीं आप लोगों को यहाँ पर स्क्रीन में दिख रहा है कि नहीं, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं तो ये क्या होगा, सबसे बाहरतम लेयर हमारी कोरोना है, ठीक है। कोर देख रहे हैं आप, सबसे ज्यादा हमारा क्या है, अंदर का पार्ट है, और सबसे ज्यादा यहाँ फ्यूजन इतना अधिक होता है, संलयन की क्रिया इतनी अधिक होती है कि यहाँ का जो है ताप सबसे अधिक होता है। फिर हमारा क्या आ जाता है, यहाँ पर फोटोस्फीयर आ जाता है, यानी कि प्रकाश मंडल आ जाता है। फिर हमारा क्या आ जाता है, क्रोमोस्फीयर आ जाता है। और फोटोस्फीयर या प्रकाश मंडल कैसा एरिया होता है, जो कि हमको दिखाई पड़ता है सूरज की रोशनी में, ठीक है। चलिए फिर बात करते हैं कि सूरज से संबंधित कुछ तत्वों की बात कर लेते हैं, फैक्ट्स अबाउट क्या, सन। तो यहाँ पर अगर सूरज की आयु की द एज ऑफ सन की बात करते हैं तो ये कितनी है, पांच बिलियन वर्ष है, ठीक है। एक्सपो हमारा कितना है, फाइव बिलियन हमारा क्या होगा यहाँ ईयर्स होगा। अगर सूरज, ये फैक्ट है, इनको भी आप लोगों को जानना चाहिए, ठीक है। कभी कभी एग्जाम में स्टेटमेंट के रूप पे भी ये आ जाते हैं और एसएससी वगैरह में भी कुछ फैक्चुअल डाटा में भी ये क्वेश्चंस कभी कभी पुटअप किए जाते हैं। तो इस चीज को याद रखिएगा कि सूर्य की आयु जो है वो हमारी कैसी है, पांच मिलियन बिलियन वर्ष है, ठीक है। सूर्य का व्यास अगर बात किया जाए तो कितना होगा हमारा, तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर इसका क्या है, व्यास है, ठीक है। क्या है, व्यास है। यानी कि हमारा अगर हम बात करते हैं डायमीटर की तो वो कितना होगा हमारा, thirteen lakh ninety two thousand kilometre हमारा होगा, ठीक है। फिर उसकी बात करते हैं सूरज का आयतन जो है, सूरज का आयतन जो है वो कितना पृथ्वी से हमारा तेरह लाख गुना अधिक है, ठीक है। कितना है, तेरह लाख गुना यहाँ पर अधिक है। ये फैक्ट आपको सिर्फ देख लेने हैं, इनको एक बार अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको ये याद हो जाएंगे, ठीक है। स्टेटमेंट के रूप में ये आपको कभी कभी दिख जाते हैं, ठीक है। फिर सूर्य का द्रव्यमान जो होगा, सूर्य का द्रव्यमान जो है वो पृथ्वी से कितना अधिक है, तीन लाख बत्तीस हजार गुना यहाँ पर हमारा अधिक है, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का क्लियर हुआ। फिर हम अगर हम बात करते हैं कि फोटोस्फीयर का जो जो है टेम्परेचर कितना है, तो ये यहाँ पर 6000 डिग्री सेंटीग्रेड होगा, ये आपको दिख नहीं रहा होगा, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ठीक है, या फिर यहाँ पर भी देख सकते हैं, ठीक है, कितना होगा 6000। तो अगर सूरज के फैक्ट की बात करें तो यहाँ पर हमने कितने फैक्ट देखे, सबसे पहले एज तो हमारा सूरज की होगी पांच बिलियन वर्ष होगी, ठीक है। अगर इसकी व्यास या फिर डायमीटर की बात करते हैं तो तेरह लाख बानवे हजार किलोमीटर होगी, ठीक है। और पृथ्वी से इसका आयतन कितना गुना है, तेरह लाख गुना अधिक है। अब आप सोच सकते होंगे कि कितना अधिक है, ठीक है। सूरज जो है वो हमारा कितना बड़ा है। फिर सूरज का जो द्रव्यमान है वो पृथ्वी से कितना हमारा तीन लाख बत्तीस हजार गुना है, ठीक है। हमने पहले बत्तीस पढ़ा था, इसको याद रखिएगा कितना है यहाँ पर तीन लाख बत्तीस हजार गुना है। तो ये भी आप लोगों का क्लियर हो। और फोटोस्फीयर का जो टेम्परेचर है वो कितना है, छह लाख डिग्री सेंटीग्रेड है। और फोटोस्फीयर हमने आपको बताया था जो सूरज का जो भाग हमको दिखाई देता है वो क्या कहलाता है, हमारा फोटोस्फीयर कहलाता है, जिसका ताप हमारा कितना है, छह हजार डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर है। तो सोच लीजिए कि कोर का जो है वो ताप कितना अधिक होगा, ठीक है, यानी कि अगर हम आंतरिक भाग की यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। फिर यहाँ पर देखिए अब नेक्स्ट ये लिखा भी है फैक्ट आपका कि जो कोर का ताप है वो कितना है हमारा पंद्रह मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड। जब हमारा फोटोस्फीयर का छह हजार डिग्री सेंटीग्रेड था तो कोर का तो अधिक होना ही था, और ये कितना अधिक है आप देख रहे होंगे पंद्रह मिलियन डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर अधिक है। अब बात करते हैं कि सूर्य के प्रकाश को पृथ्वी तक पहुंचने में लगने वाला समय, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत अच्छा फैक्ट भी बनता है यहाँ पर और जनरल नॉलेज के बेस पे भी यहाँ पर ये बहुत अच्छा फैक्ट है, ठीक है, कि सूर्य का जो प्रकाश है वो पृथ्वी पे कितनी देर में पहुंचता है, तो वो हमारा पहुंचता है आठ मिनट बीस सेकंड में। यहाँ पर सूरज की रोशनी हमको पृथ्वी पर पहुंचने में जो समय लगता है वो पूछा जाता है, ये एग्जाम में भी आपके पूछा जाता है, ठीक है। और यहाँ पर ये स्टेटमेंट या फिर फैक्ट में दोनों तरीके से इस तरीके के क्वेश्चंस यहाँ पर हमारे बनते हैं। फिर हम बात करते हैं कि एक प्रकाश वर्ष में, ठीक है, और प्रकाश की जो चाल है वो कितनी, three into ten to the power eight metre per second यहाँ पर है। एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है, सूर्य के प्रकाश द्वारा चली गई एक वर्ष में तय की गई जो दूरी होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लाइट ईयर या फिर प्रकाश वर्ष यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है। और यह सबसे बड़ी अगर इकाई, अगर दूरी मापने की सबसे बड़ी इकाई की बात करें तो चलिए आपका फिजिक्स का भी एक क्वेश्चन यहाँ पर तैयार हो गया कि वो कौन सा होगा, हमारा पारसेक होगा, ठीक है। क्या होगी दूरी मापने की सबसे बड़ी, अगर हम किसकी बात करते हैं, इकाई की बात करते हैं, तो वो हमारी क्या होगी, एक पारसेक, जिसका जिसके कितना प्रकाश वर्ष होता है, थ्री पॉइंट सिक्स हमारा प्रकाश वर्ष यहाँ पर होता है। तो ये कुछ फैक्ट थे सूर्य से रिलेटेड, ठीक है। चलिए फिर सूर्य के बाद हम देखते हैं नेक्स्ट जो हमारी स्लाइड है वो क्या है। अब यहाँ पर सूरज की जो संरचना है उस पर बात कर लेते हैं, ठीक है। तो स्ट्रक्चर ऑफ द सन यानी कि सूरज की संरचना की बात करते हैं। तो यहाँ पर पहला पॉइंट ही यही लिखा है कि फोटोस्फीयर वो आ, सूरज का वो भाग है जो हमें खुली आंखों से दिखाई पड़ता है, या फिर वो भाग है जो हम क्या कहते हैं, देख सकते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रकाश मंडल बोलते हैं, या फिर फोटोस्फीयर यहाँ पर हम लोग उसको बोलेंगे, ठीक है। क्लियर हुआ, संरचना की बात कर रहे हैं यहाँ पर। कभी कभी क्या होता है, अच्छा अब एक ऐसी कंडीशन बनती है कि कभी कभी फोटोस्फीयर पे अचानक से अणुओं का जो परमाणुओं का होता है आपस में टकराव इतना अधिक हो जाता है कि वो क्या होता है, एक तूफान की तरीके से गुजर जाते हैं, ठीक है। तूफान की जगह से गुजर के और वो सीधे कहाँ चले जाते हैं, अंतरिक्ष में चले जाते हैं, याद रखिएगा, ठीक है। अंतरिक्ष में चले जाते हैं तो वो कुछ हमको चमकता हुआ कुछ सूर्य से जब निकलता है वो हिस्सा जब परमाणुओं का, तो परमाणु का वो कुछ जलता हुआ हिस्सा अलग हमको दिखेगा, ठीक है। जब भी हम देखते हैं कि हाँ कोई चीज गोला है, ठीक है, आग का वो जल रहा है, उसमें से कुछ हिस्सा निकल के, और ऐसा क्यों होता है? क्योंकि परमाणुओं में आपस से क्या हो रहा है, गैसों का रिएक्शन हो रहा है। तो गैसों के रिएक्शन होने के कारण वो क्या करता है, वो टुकड़ा निकल के हमारा अंतरिक्ष में चला जाता है, अंतरिक्ष में चला जाता है और क्या होता है, अंतरिक्ष को पार कर लेता है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, सौर ज्वाला बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, सौर ज्वाला के नाम से यहाँ पर हम लोग जानते हैं उसको। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि परमाणुओं के आपस में टकराव के कारण ऐसी स्थिति बन जाती है कि उनमें बहुत ज्यादा गुरुत्वाकर्षण होने के कारण वो हिस्सा जो होता है वो अलग निकल के यहाँ पर हमको क्या होता है, अंतरिक्ष के पार चला जाता है, ठीक है। इस चीज को याद रखिएगा। तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, सोलर फायर बोलेंगे या फिर सौर ज्वाला के नाम से भी यहाँ पर हम लोग जानेंगे। तो यही पॉइंट लिखा है कि कभी कभी क्या होता है, फोटोस्फीयर में परमाणुओं का तूफान तेजी से निकल जाता है कि सूर्य की आकर्षण शक्ति को क्या कर देता है, पार कर देता है और अंतरिक्ष में पहुंच जाता है। तो यही हमारा क्या कहलाता है, सौर ज्वाला या फिर सोलर फायर हमारा कहलाता है। यही पॉइंट यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं कि नेक्स्ट में यहाँ पर क्या दिया है कि जब बता रहा है कि जब यह सौर ज्वाला पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करती है, ठीक है, क्या करती है पृथ्वी, अब यही जब अंतरिक्ष से होते होते पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करती है तो चमकदार दिखाई देती है। चमकदार जब दिखाई देती है तो ये उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव में दिखाई देता है। ये जो सौर हमारा क्या होता है, ठीक है, जो हमारा आ, हमने आपको बताया था, ठीक है, तो याद रखिएगा जो हमारा, एक सेकेंड, ठीक है, तो जो सौर ज्वाला होती है ये हमारा क्या करता है, हमको दिखाई पड़ता है, कहाँ दिखाई पड़ता है, उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव में। जैसे ही ये वायुमंडल के संपर्क में आता है अंतरिक्ष से होते हुए, तो ये हमें कुछ चमकदार तरीके से दिखाई पड़ता है। और जब ये चमकदार तरीके से दिखाई पड़ता है तो ये उत्तरी ध्रुव में जो इस चमकदार तरीके से दिखाई देता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अरोरा हमारा बोरियोलिस बोलते हैं। और दक्षिणी ध्रुव में क्या दिखाई देता है, ऑरोरा हमारा क्या कहलाता है, ऑस्ट्रेलियासिस कहलाता है, ठीक है, क्या कहलाता है, ऑस्ट्रेलोसिस। तो आपको पता है कि दक्षिणी ध्रुव, दक्षिणी भाग में हमारा क्या है, ऑस्ट्रेलिया है, यानी दक्षिणी गोलार्ध में। तो आप इसको याद कर सकते हैं कि अगर हमारी जो सौर ज्वाला है जो कि जैसे ही अंतरिक्ष से यानी तूफान के आ, अब आप समझ गए होंगे कि जैसे ही तूफान के थ्रू हमारा क्या होता है कि जो हमारा सौर मंडल निकलता है या फिर गैसों का जो तूफान निकलता है उसको हम लोग सौर कलंक या सौर ज्वाला के नाम से जान रहे थे, ठीक है, क्या सौर ज्वाला के नाम से जान रहे थे। और जैसे ही ये अंतरिक्ष में पहुंचता है, अंतरिक्ष के बाद पृथ्वी के वायुमंडल पे आता है, तो ये उत्तरी ध्रुव और हमारे दक्षिणी ध्रुव में चमकदार तरीके से हमको दिखता है। जब ये चमकदार तरीके से हमको दिखता है तो उत्तरी ध्रुव पर इसको क्या कहते हैं, अरोरा हमारा बोरियोलोसिस कहते हैं। और दक्षिणी ध्रुव में हमारा क्या बोलते हैं, अरोरा हमारा ऑस्ट्रियोलोसिस बोलते हैं। तो यहीं पर लिखा है कि जब ये सौर ज्वाला पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करती है तो वायुमंडल में हवा गैसों से टकराकर क्या करती है, एक रंगीन प्रकाश उत्पन्न करती है, जो कि हमें उत्तरी गोलार्ध और दक्षिण गोलार्ध में किस किस नाम से, हमारा बोरियोसिस और ऑस्ट्रियोलोसिस नाम से हमको जाना जाता है। ठीक है, क्लियर हुआ। फिर नेक्स्ट स्लाइड की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या आ गया, सौर कलंक, यानी कि हम इसको क्या बोलेंगे, सन स्पॉट के नाम पे यहाँ पर बोलेंगे। अब किसको बोलेंगे, हमने अभी सौर ज्वाला जान लिया कि सौर ज्वाला हमारा क्या होता है। अब सौर ज्वाला जहां से, जिस जगह से गैसों का यहाँ पर हट जाना, उस जगह पर हमारा क्या होता है, गैसों का जैसे ही गैस हट जाएंगी तो वहां पर क्या होते हैं, काले धब्बे रह जाते हैं। किसी जगह से आग निकल जाएगी, ठीक है, या, या फिर गैसें परमाणु वहां से निकल जाएगी तो हमको क्या दिखाई पड़ते हैं, वहां काले धब्बे दिखाई पड़ेंगे। ठीक है, उन्हीं काले धब्बों को हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पर सौर कलंक बोलते हैं या फिर सन स्पॉट बोलते हैं। तो आपको ये बहुत अच्छे से पता है कि जिधर से हमारी सौर ज्वाला निकलेगी तो वहां पर गैसों का जो स्थान है वो कुछ हमारा क्या हो जाएगा, खाली रह जाएगा। उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, सौर कलंक के नाम से। सौर ज्वाला जहां से हमारा जो सन से निकलता हुआ जो हिस्सा है वो हमारा सौर ज्वाला कहलाएगा। और जहां पर गैसें नहीं रह जाती हैं सूरज में, आप बहुत ध्यान से कभी-कभी देखेंगे तो आपको यहाँ पर हमारा सन स्पॉट दिखेगा भी, तो उसको हम लोग जहां पर सौर ज्वाला जहां पर सूर्य के जिस स्थान से निकल जाती है वहां पर जो खाली स्थान रह जाता है ब्लैक, वो हमारा क्या कहलाता है, सौर कलंक या फिर सन स्पॉट कहलाता है। ये अपेक्षाकृत कैसे होंगे, ठंडे होंगे। अब भाई ठंडे क्यों होंगे, क्योंकि जब वहां पर हमारा नाभिकीय संलयन की क्रिया ही नहीं चल रही है तो क्या होगा, वहां पर हमारा ये जो ऑटोमेटिकली ये कैसे होंगे, इनका तापमान कितना रह जाएगा, पाँच, पंद्रह सौ डिग्री सेंटीग्रेड यहाँ पर रह जाएगा। सौर कलंक प्रबल चुंबकीय विकिरण उत्सर्जित करता है। जो हमारा सौर कलंक है, ठीक है, यानी कि जो हमारा सन स्पॉट है वो क्या करता है, यहाँ पर हमारा आ, क्या करता है कि विकिरण उत्सर्जित करता है, चुंबकीय विकिरण, जिससे हमारा क्या हो जाता है, संचार व्यवस्था में जो है वो लॉस होता है या फिर गड़बड़ हो जाता है अपेक्षाकृत डेली के। ठीक है, क्लियर हुआ। तो यहाँ पर सौर कलंक आप समझ गए होंगे, सौर जाला भी समझ गए होंगे। ठीक है, और ये अपेक्षाकृत ठंडे भाग होते हैं, क्योंकि आपको पता है कि क्यों ठंडे होते हैं, क्योंकि संलयन की क्रिया वहां पर नहीं चल रही होती है हमारी, इस वजह से। ठीक है, क्लियर हुआ। फिर नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं। अगर नेक्स्ट स्लाइड की बात करते हैं तो यहाँ पर अब क्या आ गया, कोरोना आ गया। तो हमने आपको बताया था कि जो कोरोना होता है वो कैसा स्थान होता है, सबसे outer layer of the sun हमारा क्या कहलाता है, कोरोना कहलाता है। ठीक है, तो ये सूर्य का सबसे कैसा भाग है, बाहतम भाग है। ठीक है, बाहतम भाग है जो कब दिखता है, सिर्फ सूर्य ग्रहण के समय दिखता है, याद रखिएगा। यानी ये फैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट बन रहा है।
कि जो हमारा कोरोना का जो भाग है सूरज का सबसे आउटर लेयर या फिर सबसे बाहरतम जो लेयर है वो हमें कब दिखाई पड़ती है, तो ऐसा हमको सिर्फ विजुअल होता है ड्यूरिंग द क्या होता है इक्लिप्स ऑफ सोलर इक्लिप्स के टाइम पे, यानी कि सूर्य ग्रहण के टाइम पर ही हमको ऐसा कोरोना जो है वो रिंग लाइक स्ट्रक्चर हमको दिखाई पड़ता है, ठीक है। रिंग या फिर डायमंड शेप भी हम लोग कह सकते हैं, और ये आप फिगर में भी बहुत अच्छे से यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं कि सारा यहाँ पर हमारा क्या है, जो चमकीला भाग है ये हमारा क्या है, सूरज का सबसे बाहरतम भाग यानी कि कोरोना यहाँ पर हो जाएगा। यह सूर्य के क्रोमोस्फीयर लेयर के बाद की संरचना है जो लाखों किलोमीटर तक आकाश में सूरज के चारों तरफ फैली है। तो आपको पता है कि पहले हमारा कोर आएगा, कोर के बाद हमारा क्या आएगा, जो हमको अपनी आंखों से दिखाई पड़ता है यानी कि क्रोमोस्फीयर आएगा, फिर क्या आएगा हमारा फोटोस्फीयर आएगा, और फिर क्या आएगा हमारा कोरोना यहाँ पर आएगा। आपने हमारा फिगर में भी इसको देखा था, ठीक है। फिर है कि इस भाग का अध्ययन करने के लिए इसरो ने भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान में आदित्य वन नामक मिशन को भी लॉन्च किया था। तो इसरो ने यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने is planning to launch the Aditya one mission for the study of this region, ठीक है। इस रीजन को उन्होंने स्टडी करने के लिए यानी कि कोरोना जो भाग है सूरज का वो आप क्या क्या समझेंगे कि आदित्य वन नामक क्या किया था, ये हमारा मिशन जो है लॉन्च किया था। और कोरोना आपको याद भी बहुत अच्छे से हो जाएगा क्योंकि हम लोगों ने इसके बारे में बहुत ज़्यादा सुन भी रखा है अभी फिलहाल। तो आप समझ जाइएगा कि आ, दोनों ही डेंजरस है, सबसे बाहरतम परत भी और हमारे वायरस की उसमें भी यहाँ पर हम लोग याद कर सकते हैं एक तरीके से। हम लोग की अभी हमारा जो टॉपिक चल रहा था करंट में कौन कौन सा टॉपिक चल रहा था, तो आज हमारा फिफ्थ या सिक्स लेक्चर होगा या सेशन होगा। तो आप सभी एक बार जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा और सभी लोग जल्दी जल्दी से जुड़ जाइएगा, ठीक। फिर अगर हम लोग बात करते हैं यहाँ पर कि हमारी क्लास जो है उसमें हम लोगों ने क्या पढ़ा, तो हम लोगों ने इसमें सबसे पहले ब्रह्मांड के बारे में पढ़ा था कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई, उससे रिलेटेड थ्योरी पढ़ी थी। फिर हम यहाँ पर क्या आ गए थे, कुछ ब्रह्मांडीय पिंड के बारे में बात करी थी। फिर हमने क्या बात करी थी, तारे की बात करी थी, तारे के जीवन चक्र से रिलेटेड सारी बात करी थी। फिर ये जो हमारा कल का टॉपिक था ये हमारा क्या Solar System से स्टार्ट हो चुका था। आज उसी से ही रिलेटेड हमारा स्क्रीन पे आप देख रहे होंगे सेकंड सेशन होगा जिसमें आज हम सारे प्लैनेट्स की बात करेंगे, ठीक है। क्या बात करेंगे, सारे प्लेनेट की, यहाँ पर हम लोग एक एक करके सारे प्लेनेट बात करेंगे। तो कल जो है हमारी क्लास में, अगर कल के सेशन को एक बार हम लोग रिपीट करते हैं कि कल क्या हम लोगों ने रिपीट किया था, तो कल हमारे हमने आप लोगों को Solar System के बारे में बताया था। अगर बात करते हैं Solar System की, तो Solar System किसे कहते हैं, अगर एक परिभाषा में बोला जाए तो सूर्य के जो हमारा सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हुए हमारे ग्रह, उपग्रह, ठीक है, धूमकेतु, उल्काएं, क्षुद्र ग्रह, साथ ही साथ जो हमारा सूर्य, ये संयुक्त रूप से हमारा क्या कहलाता है, Solar System या फिर सौर मंडल कहलाता है। इसमें हमने सबसे पहले किसको पढ़ा था, सूरज को पढ़ा था, जो कि हमारा क्या था, मुख्य केंद्र था, हमने उसके बारे में यहाँ पर सबसे पहले देखा था कि सूरज के कुछ बेसिक्स पॉइंट थे उन पे बात करी थी। तो अगर हम बात करते हैं सूरज की संरचना पे, तो सूरज की संरचना पे अगर हमने आपको बताया था कि यहाँ पर सबसे आंतरिक संरचना जो सूरज की होती है वो क्या कहलाती है, हमारी कोर कहलाती है, ठीक है। उसके बाद की जो हमारी है वो हमारी क्या कहलाती है, फोटोस्फीयर कहलाती है। फोटोस्फीयर हमारे सूर्य का वो भाग है जो कि हमें दिखाई पड़ता है। उसके बाद क्रोमोस्फीयर आता है और क्रोमोस्फीयर के बाद हमें क्या आता है, कोरोना यहाँ पर आता है। और अगर कोरोना की बात करें तो ये हमें कब विजुअल होता है, जब ऐसा कब होता है, जब हमारा क्या पड़ता है, सूर्य ग्रहण पड़ता है। तो एक हमें रिंग लाइक स्ट्रक्चर यहाँ पर या फिर डायमंड शेप में पूरा किनारे गोल गोल जो हमें दिखता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोरोना बोलते हैं। अगर बात करते हैं हम लोग की सूरज की रोशनी या फिर सूर्य में जो ऐसी ऊर्जा कहाँ से उत्पन्न होती है, तो इस ऊर्जा को हम लोग क्या नाभिकीय संलयन के नाम से जानते हैं, जिसमें क्या होता है कि हीलियम हाइड्रोजन, जो हमारा हाइड्रोजन है वो किसमें कन्वर्ट होता है, हीलियम में कन्वर्ट होता जाता है और ये अपनी स्वयं की जो है ऊर्जा विमुक्त करता है, जैसे हमारे तारे विमुक्त करते हैं। और ये जो हाइड्रोजन से हीलियम का परिवर्तन होता है ये हमारा क्या कहलाता है, नाभिकीय संलयन कहलाता है, ठीक है। तो सूरज की बात हो गई थी कल, आज हम लोगों ने यहाँ पर सूरज से रिलेटेड जितने भी फैक्ट बन रहे थे उन पे भी देख लिया था। फिर हमने आपसे बात करी थी सौर ऊर्जा के बारे में, ठीक है, सौर ज्वाला के बारे में, ठीक है। तो सौर ज्वाला हमने सूर्य से होने वाले परमाणुओं की जो कुछ घटनाएं होती हैं उसमें क्या होता है, जो परमाणु जो आपस में जो अणु होते हैं, परमाणु होते हैं, वो आपस में इतनी अधिक तरीके से टकरा जाते हैं, इतनी तूफान गुरुत्व की सूर्य के गुरुत्वाकर्षण को वो क्या कर जाते हैं, पार कर जाते हैं और कहाँ पहुंच जाते हैं, अंतरिक्ष में पहुंच जाते हैं। तो ये हमको कैसे दिखाई पड़ते हैं, एक हमारे सौर ज्वाला की तरह हमको ये दिखाई पड़ते हैं। अंतरिक्ष में पहुंच जाने पर जब ये जैसे ही अंतरिक्ष में पहुंचते हैं, एक तूफान की तरीके से ये बहुत तेजी से सूर्य से अलग होते हैं और अंतरिक्ष से बाहर जब पहुंचते हैं, यानी कि जब अंतरिक्ष में आ जाएगी वो ज्वाला, अंतरिक्ष के बाद हमारे किस में चली जाएगी, ये हमारी चली जाएगी अंतरिक्ष के बाद वायुमंडल में। और जैसे ही वायुमंडल में पहुंचती है तो ये हमें चमकदार या फिर रंगीन प्रकाश की तरीके से हमें दिखती है, ठीक है। तो उसको हम लोगों ने यहाँ पर देखा था। फिर सौर ज्वाला जो होती है, सौर ज्वाला जहाँ से निकलती है उस जगह पे हमें कुछ काले धब्बे दिखाई पड़ते हैं। तो वो काले धब्बे क्यों दिखाई पड़ते हैं, क्योंकि वहां पर जो हमारी गैसेस थी वो कम हो गई है, ठीक है। क्यों वहाँ उस हिस्से का हमारा जो सूर्य है, ठीक है, उस हिस्से से हमारी जो सूरज की जो सौर ज्वाला है वहां से जब निकल के चली गई तूफान की तरीके से, यानी कि वो गुरुत्वाकर्षण को, सूर्य के गुरुत्वाकर्षण को पार करके अंतरिक्ष में, अंतरिक्ष से फिर हमारे वायुमंडल में प्रवेश कर जाती है, ठीक है। तो ये ऐसा हमें उत्तरी ध्रुव और हमारे दक्षिणी ध्रुव में देखने को हमको मिलता है। फिर जहां से ये सौर सौर ज्वाला निकल के जाती है वहां पर हमको क्या दिखाई पड़ता है कि काले धब्बे दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। क्या दिखाई पड़ते हैं, काले धब्बे दिखाई पड़ते हैं। तो वो काले धब्बे हमारे क्या कहलाते हैं, सौर कलंक कहलाते हैं, ठीक है। याद रखिएगा क्या कहलाते हैं, सौर कलंक कहलाते हैं। अब वो सौर कलंक क्यों कहलाते हैं, क्योंकि वहां पर से हमारी जो गैसेस के परमाणु थे वो उस जगह से हमारे निकल जाते हैं, ठीक है। तो अभी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि यहाँ पर हमारा आ, कौन कौन सा जो अभी टॉपिक रन में चल रहा था कल हमने उसके बारे में यहाँ पर देख लिया, ठीक है। फिर अगर हम बात करते हैं आज के टॉपिक पे, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो कौन सा है, Solar System से रिलेटेड सारे प्लेनेट। सूर्य के बारे में यानी कि इसके जो मुखिया हैं हमने उनकी बात कर ली कि हाँ सूरज का हमारा जो सौर मंडल की ऊर्जा का या फिर रोशनी का जो स्रोत था वो क्या था, हमारा सूर्य था, ठीक है। क्यों? क्योंकि ग्रहों में जो होती है अपनी खुद की स्वयं की ऊर्जा नहीं होती है, क्योंकि इनमें नाभिकीय संलयन नहीं होता है। इनको जो ऊर्जा प्राप्त होती है या फिर प्रकाश प्राप्त होता है और सारे प्लैनेट्स को, सारे ग्रहों को ये किससे, सूर्य से प्राप्त होता है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर आज हम लोग स्टार्ट करते हैं जल्दी से, ठीक है। तो Solar System के बाद आज हम देखेंगे सारे प्लैनेट्स को, ठीक। सूर्य की कल हमने बात कर ली थी, अब हमको यहाँ पर सूर्य का जो भाग दिखाई देता है वो क्या, फोटोस्फीयर यहाँ पर या फिर प्रकाश मंडल उसको हिंदी में कहते हैं। अब अगर ग्रहों की बात करते हैं, ग्रहों का सबसे पहले आप लोगों को क्या याद करना होगा एग्जाम में, अगर सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो आपकी सबसे पहले बनती है Solar System में वो क्या बनती है, प्लैनेट्स का क्रम, ठीक है। पहले प्लैनेट्स का क्रम की अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पर आप क्रम में देखेंगे सबसे पहले हमारा क्या आएगा, मरकरी आएगा, ठीक है। उसके बाद वीनस आएगा, फिर हमारा अर्थ आएगा, फिर मार्स आएगा, फिर हमारा क्या आएगा, ये हमारा जुपिटर सैटर्न आएगा, जुपिटर आएगा, ठीक है। जुपिटर के बाद हमारा क्या आ जाएगा, ये यहाँ पर मार्स, मार्स के बाद जुपिटर हमारा, और ये अर्थ है, ठीक है। याद रखिएगा ये क्या है, अर्थ है, ठीक है। सैटर्न के बाद यूरेनस आएगा, यूरेनस के बाद हमारा क्या आएगा, नेपच्यून आएगा, ठीक है। तो ये हमारा क्रम हो गया। क्रम आप जरूर याद रखिएगा कि सबसे पहले हमारा क्या आता है, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है। बुध, शुक्र और हमारा क्या आता है यहाँ पर, पृथ्वी और मंगल यहाँ पर हमारा आता है। फिर उसके बाद अगर हम देखेंगे तो क्या आ जाएगा, बृहस्पति, शनि और अरुण, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, नेपच्यून यानी कि वरुण हो जाएगा। अगर क्रम की बात करते हैं, अगर आकार की बात करते हैं यहाँ पर, तो हमारा आकार में जो सबसे बड़ा जो होगा, ठीक है, अगर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन में भी, यहाँ पर सबसे आकार में अगर सबसे बड़े ग्रह की बात करते हैं तो वो कौन सा होगा, हमारा जुपिटर होगा, ठीक है। जुपिटर यानी कि जिसको हम क्या बोलते हैं, बृहस्पति बोलते हैं। अगर हम सबसे छोटे की बात करते हैं, ठीक है, अगर सबसे छोटा तो आपको मुझे लग रहा है आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर सबसे छोटा अगर हम बात करें तो हमारा कौन सा होगा, बुध या फिर क्या होगा, मरकरी यहाँ पर होगा, ठीक है। तो सबसे पहले एक बार सभी लोग, आप लोग एक बार जरा मेरे साथ बोलिएगा कि अगर ग्रहों की बात करते हैं, ग्रहों के क्रम की बात करते हैं, तो सबसे पहले हमारा क्या आएगा, बुध, शुक्र, पृथ्वी और हमारा क्या आ जाएगा, मंगल आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या आएगा, जुपिटर यानी कि बृहस्पति, ठीक है, शनि और अरुण और वरुण यहाँ पर होंगे। अगर सबसे छोटे ग्रह की बात करेंगे तो हम किसको बोलेंगे, बुध को बोलेंगे। अगर सबसे बड़े ग्रह की बात करेंगे तो वो हमारा क्या होगा, बृहस्पति होगा, ठीक है।
अब यहाँ पर दो तरीके के ग्रह आते हैं, एक होते हैं हमारे आंतरिक ग्रह और एक होते हैं हमारे बाह्य ग्रह। अगर हम आंतरिक ग्रहों की बात करेंगे तो आंतरिक ग्रह वो ग्रह होते हैं जो सूर्य के सबसे समीप होते हैं और आकार में कैसे होते हैं, छोटे होते हैं और जिनका घनत्व क्या होता है, बहुत अधिक होता है, ठीक है। तो उन ग्रहों में हमारे कौन कौन से आते हैं, ये चार ग्रह आते हैं। अगर उन चार ग्रहों की बात करेंगे तो हमारे कौन कौन से ये ग्रह हमारे जो है यहाँ पर आते हैं, ठीक है। इसको याद रखिएगा, ये जो हमारे चार ग्रह हैं ये हमारे कैसे ग्रह होंगे, आंतरिक ग्रह होंगे, ठीक है। यानी कि बुध, हमारा शुक्र और पृथ्वी और मंगल जो है ये हमारे आंतरिक ग्रह होंगे, भारी ग्रह होंगे, ठीक है। और इनको हम क्या बोलेंगे, इनका जो घनत्व होता है वो कैसा होता है, हमको अधिक देखने को मिलता है। फिर अगर हम बात करते हैं जुपिटर, सैटर्न और हमारा क्या यूरेनस और नेपच्यून की बात करते हैं, अगर बृहस्पति, शनि, अरुण की बात करते हैं, अरुण और वरुण की, तो ये हमारे कैसे होंगे, बाह्य ग्रह होंगे, ठीक है। क्या होंगे, आउटर प्लैनेट्स होंगे। क्यों होंगे, क्योंकि ये आकार में क्या होते हैं, भारी होते हैं, बड़े होते हैं और कैसे होते हैं, गैसियस फॉर्म में ये पाए जाते हैं, ठीक है। किस फॉर्म में ये पाए जाते हैं, तो याद रखिएगा गैसियस फॉर्म में ये हमारे पाए जाते हैं। तो अब आप लोगों को ग्रह क्लियर हो गया होगा कि ये जो हमारे ग्रह हैं, तो हम सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो ये हमारे आउटर ग्रह हो गए, ये हम इनर ग्रह हो गए और ये हमारे कैसे ग्रह होंगे, आउटर ग्रह हो जाएंगे, ठीक है। अब अगर आंतरिक ग्रहों की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ये याद रखिएगा हमेशा कैसे होंगे, आकार में छोटे होंगे। अब आकार में छोटे क्यों होंगे, इसका भी कारण है, क्यों, क्योंकि ये जो है हमारे क्या सूर्य से, ठीक है, सूर्य के पास पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं, सूर्य के पास पाए जाने के कारण इनका जो घनत्व होता है वो क्या होता है, बहुत अधिक होता है और आकार कैसा होता है, छोटा होता है, ठीक है। ये सूर्य से जैसे ही धीरे धीरे दूरी बढ़ती जाएगी वैसे ही ग्रहों जो है हमारे ग्रह हैं वो प्लैनेट्स है वो क्या होंगे, आकार में बढ़ते जाएंगे, पर इनका घनत्व तो कम होता जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों होता है, तो अगर हम बात करते हैं कि ऐसा इसलिए होता है कि जब हमने आपको बताया था बिग बैंग थ्योरी के बारे में पढ़ाया था कि जब हमारा जो अग्निपिंड था या फिर एक तत्व था जब जिसमें बिग बैंग के तहत क्या हुआ, कुछ गैसों में आपस में संघनन के कारण, ताप दाब के प्रभाव के कारण क्या हुआ, विस्फोट हुआ, ठीक है। विस्फोट होने से क्या हुआ, हमारी आकाश गंगाएं बनी और आकाश गंगा के संयुक्त रूप को हमने क्या बोल दिया, यूनिवर्स बोल दिया, ठीक है। तो जब जैसे जैसे दूरियां बहुत, जैसे जैसे तत्व का बाहर जो है फैलेगा तो पास चीज जो होगी वो हमेशा कैसे होगी, मतलब भारी चीज जो होगी वो हमेशा कैसे पास में गिरेगी, ठीक है। आप लोगों को पता है कि कोई भी चीज एकदम से ब्लास्ट होती है तो जो भारी पदार्थ होते हैं वो क्या होते हैं कि आसपास के क्षेत्र में वो ज्यादा जो है डिस्टेंस में जो है नहीं तय कर पाते, ठीक है। और जबकि हल्के पदार्थ क्या होते हैं, छिटक के बहुत ज्यादा दूर तक पहुंचते हैं। तो बस यही कारण है कि इनका जो घनत्व बहुत अधिक होने के कारण ये क्या रहे, पास पास आ गए। और वहीं अगर हम बात करते हैं इनके घनत्व की, तो इनका घनत्व बहुत कम होने के कारण और गैसियस होने के कारण ये क्या हुए, थोड़ा सा हमारे सूरज से दूर यहाँ पर हो गए। तो ठीक है, क्रम आप सभी को याद हो गया होगा। एक बार फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, बृहस्पति, शनि और अरुण और वरुण। ठीक है, English में बात करें तो मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स हमारा हो जाएगा, फिर जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस और नेपच्यून यहाँ पर हमारे क्रम में हो जाएंगे। ठीक है, अब अगर हम पृथ्वी की यहाँ पर अगर बुध ग्रह की बात करते हैं तो बुध ग्रह जो है हमारा सबसे छोटा ग्रह हो जाएगा, और बृहस्पति की बात करते हैं तो हमारा कैसा होगा, सबसे बड़ा ग्रह हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग यहाँ पर एक एक करके आपको पूरा Solar System समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर Solar System कैसे, और इनके संयुक्त रूप को ही हम लोग क्या बोलते हैं, Solar System बोलते हैं, जिसमें जिसकी ऊर्जा और प्रकाश का स्रोत हमारा क्या होगा, सूर्य होगा। याद रखिएगा, जिसकी हमारी ऊर्जा और स्रोत का क्या होगा, ऊर्जा और प्रकाश का स्रोत हमारा क्या होगा, सूर्य होगा। ठीक है, सबसे पहले बात याद रखिएगा, ग्रहों में खुद की हमारी प्रकाश नहीं पाया जाता है, इनको जो प्रकाश मिलता है वो किससे मिलता है, सूर्य के प्रकाश से, और ऊर्जा किससे मिलती है, इनको सूर्य से ही मिलते। और अगर इनकी उत्पत्ति की बात करी जाए तो इनकी उत्पत्ति जो, यानी कि अगर कोई पूछता है कि ग्रह कैसे बने तो आप बता सकते हैं कि ग्रहों का भी निर्माण हमारा किससे हुआ, सूर्य से इसका निर्माण होता है। ठीक है, किससे होता है हमारा, सूर्य से इसका निर्माण होता है। ठीक है, सभी लोग जरा एक बार जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। Amit, Pankaj ji good evening, very good evening. यहाँ पर कुलदीप जी भी जुड़ चुके हैं। ठीक है, सभी लोग जरा जल्दी जल्दी से जुड़ते जाइएगा। ठीक है, और एक बार सेशन को लाइक और शेयर करते जाइएगा, जहां तक भी आप लोग अपने इंस्टाग्राम हो गया या फेसबुक किसी में भी आप शेयर करके कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए सभी लोग जुड़ते रहिएगा। फिर हम बात करते हैं अगर आज के पहले ग्रह की, तो हमारा अब आपको Solar System क्लियर हो गया। अब हम बात करेंगे आज के सबसे पहले ग्रह की, जो कि हमारा कौन सा होगा, बुध होगा। ठीक है, यहाँ पर देखिए सबसे पहले प्लेनेट आ रहा है। अगर हम ग्रहों की बात करते हैं, जो हमने आपको बताया है, ये सारा कुछ जो है इसमें लिखा हुआ है। चलिए तो बात कर लेते हैं यहाँ पर कि अगर तारों की परिक्रमा करने वाले, अब तारों की परिक्रमा करना अगर आया तो आपको पता है कि सूर्य भी क्या है, एक हमारा तारा है, क्योंकि तारे की तरह सूर्य में भी क्या होता है, बराबर हमारा नाभिकीय संलयन होता है और अपनी स्वयं की ऊर्जा ये बनाते हैं। ठीक है, तो तारों की परिक्रमा करने वाले प्रकाश रहित आकाशीय पिंड को कैसे, प्रकाश रहित, अब प्रकाश रहित क्यों हो गया, ठीक है, प्रकाश रहित क्यों हो गया यहाँ पर, क्योंकि आपको मैंने बताया कि इनपे जो है स्वयं की ऊर्जा नहीं होती है। ठीक है, ये सूरज से ही प्रकाश लेते हैं और ऊर्जा लेते हैं। ठीक है, तो ये क्या हो जाएंगे, तारों की परिक्रमा करने वाले यानी सूर्य की परिक्रमा करने वाले प्रकाश रहित आकाशीय पिंड को क्या बोलते हैं हम लोग, ग्रह या फिर प्लैनेट्स बोलते हैं। हमारे सौरमंडल में, हाँ वेरी गुड कुलदीप जी, ठीक है, और भी यहाँ पर जीनियस, हाँ गुड इवनिंग जीनियस एपीजी भी हैं। ठीक है, सभी लोग जरा एक बार जल्दी से सेशन को लाइक और शेयर करते जाइएगा।
और पढ़ते जाइएगा आप लोग, मोस्ट इंपॉर्टेंट है वनडे एग्जाम से लेके सारे स्टेट लेवल तक में। और एक बार मैं आपको फिर बता दूं कि यहाँ पर हम लोग सिर्फ उन्हीं चीजों पे फोकस करेंगे, ठीक है, उन्हीं चीजों पे फोकस करेंगे जो आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो, ठीक है। जाकि आपके जो क्वेश्चन बने इन्हीं टॉपिक से, यहाँ पर सारे जो भी मैंने लिखा हुआ है वो किससे रिपीटेड हमारे प्रीवियस ईयर से रिलेटेड सारे फैक्ट और जो भी क्वेश्चंस बने हैं वो यहाँ पीपीटी में सारे आपको दिखेंगे, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं कि ग्रहों की बात कर रहे थे कि तारों की परिक्रमा करने वाले प्रकाश रहित आकाशीय पिंड को हम लोग क्या बोलते हैं, ग्रह बोलते हैं। हमारे सौर मंडल में ये सूर्य से निकले पिंड है, ठीक है। कैसे? सूर्य से, हमने आपको बताया था कि अगर इनकी उत्पत्ति की बात करी जाए तो ये किससे उत्पन्न हुए हैं, हमारे सूर्य से निकले हुए पिंड तथा सूर्य की क्या करते हैं, परिक्रमा करते हैं, ठीक है। In our solar system these are the क्या है, सैटेलाइट बॉडीज हैं that originated for the sun and revolve the around it, यहाँ पर हमारा हो जाएगा। फिर अगर हम बात करते हैं एक बहुत अच्छा फैक्ट यहाँ पर देखिएगा, लिखिएगा और कैसा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आ रहा है। तो ये क्या हो रहा है कि यहाँ पर बोला जा रहा है कि शुक्र व अरुण, ठीक है, किसकी बात हो रही है यहाँ पर, वीनस और यूरेनस की बात हो रही है कि शुक्र व अरुण के अतिरिक्त सभी ग्रह सूर्य की परिक्रमा कैसे करते हैं, पश्चिम से कैसे करते हैं, पूरब दिशा में करते हैं। तो याद रखिएगा बहुत अच्छा फैक्ट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर अगर हम बात करते हैं कि ग्रहों की परिक्रमा ये कैसे करते हैं, तो सारे ही ग्रह किसको छोड़ के, सिर्फ शुक्र को, ठीक है, यानी कि हमारे वीनस और यूरेनस को, यानी शुक्र और अरुण को छोड़ के सारे ही ग्रह हमारे कैसे पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर चक्कर लगाते हैं, ठीक है। सूर्य के जो चक्कर लगाते हैं वो कैसे लगाते हैं, पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर चक्कर लगाते हैं। पर किसको छोड़ के, सिर्फ यहाँ पर हम बात कर रहे हैं शुक्र और अरुण को छोड़ के। शुक्र और अरुण जो है वो हमारे कैसे पूरब से पश्चिम की ओर घूमते हैं। सारे ग्रह जो हमारे घूमेंगे वो कैसे घूम रहे हैं, पश्चिम से पूरब की ओर घूम रहे हैं। पर जो हमारा शुक्र और अरुण है वो कैसे घूम रहा है, पूरब से पश्चिम की ओर, यानी कि उल्टा। यहाँ पर ये दो ग्रह ऐसे हैं। तो आपका क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है कि कौन से ऐसे ग्रह हैं जो कैसे पूरब से पश्चिम की ओर घूमते हैं, तो आप बता सकते हैं सूर्य की परिक्रमा लगाते हैं तो आप बता सकते हैं कौन से हो जाएंगे, यहाँ पर हमारा शुक्र हो जाएगा और हमारा यूरेनस या फिर क्या हो जाएगा, अरुण हो जाएगा। बाकी सारे ही ग्रह, ठीक है, शुक्र और अरुण के अलावा बाकी सारे ही ग्रह हमारे कैसे पश्चिम से पूरब की ओर घूमते हैं। तो देखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पर ये भी लिखा हुआ था। फिर अगर बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए वही लिखा हुआ है कि हमने जो आप लोगों को बताया था कि आंतरिक ग्रह में हमारे कौन कौन से आ जाएंगे, बुध, शुक्र और पृथ्वी, मंगल, ठीक है। कौन से, मरकरी, वीनस, अर्थ और मार्स जो है वो हमारे कैसे होंगे, आंतरिक ग्रह या फिर इनर प्लैनेट्स के नाम से भी इनको जानते हैं, ठीक है। किनके नाम से, इनर प्लैनेट के नाम से यहाँ पर हम लोग जानते हैं। फिर अगर ये किससे बने होते हैं, हमने आपको बताया था हैवी यानी कि भारी पदार्थों से बने होते हैं, हैवी मेटल से यहाँ पर बने होते हैं। बाह्य ग्रह की बात करेंगे तो हमारे कौन से हो जाएंगे, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण यहाँ पर हो जाएंगे। जुपिटर, सैटर्न और यूरेनस और जो नेपच्यून है ये हमारे कैसे हो जाएंगे, याद रखिएगा आउटर प्लैनेट्स हो जाएंगे। और ये हल्के पदार्थों से बने होने के कारण कैसे होते हैं, आकार में बड़े होते हैं आकार में बड़े होने के कारण इनको क्या बोलते हैं, ग्रेट प्लैनेट भी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, ग्रेट प्लैनेट या फिर आकार में बड़े होने के कारण। क्यों? क्योंकि ये लाइट मेटल से बने होते हैं। फिर अगर हम बात करते हैं कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह, तो सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति यानी कि हमारा जुपिटर हो जाएगा, और सबसे छोटा ग्रह हमारा क्या हो जाएगा, बुध या फिर मरकरी यहाँ पर हो जाएगा। तो यहाँ पर वही पॉइंट लिखा है कि Jupiter is the largest planet in our solar system and the Mercury is the smallest हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए क्लियर हुआ। अभी यही चीज हमने आपको सारी रिपीट कर दी थी, सारी अभी जो क्लास में बात करी थी या फिर Solar System जब स्टार्ट किया था तो यहीं से ही हमने इस चीज को स्टार्ट भी किया था। चलिए क्लियर हुआ। फिर अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट की, तो नेक्स्ट हमारा अभी का सबसे पहला प्लेनेट होगा, तो हम उस पर बात कर लेते हैं जो कि हमारा कौन सा होगा, बुध या फिर हमारा कौन सा होगा, मरकरी होगा, ठीक है। मरकरी या फिर बुध की बात करते हैं। तो सबसे पहला या फिर सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो बनता है और क्वेश्चन के उसमें भी कि अगर पहले पॉइंट की बात करी जाए तो ये कैसा, Mercury is the closest and the smallest planet of the sun हो जाएगा, ठीक है। तो बुध जो है सूर्य का, याद रखिएगा किसका, सूर्य का सबसे निकटतम, या ठीक है, याद रखिएगा कि बुध जो है हमारे सूर्य का सबसे निकटतम और सबसे कैसा छोटा ग्रह है, ठीक है। यानी कि Mercury is the closest and the smallest planet of the sun हो जाएगा, ठीक है, प्लेनेट टू द सन यहाँ पर हो जाएगा। अब अगर परिक्रमा की बात करें कि ये सूर्य की परिक्रमा जो है कितने दिन में करता है, तो सबसे पास होने के कारण ये सबसे जल्दी करेगा। क्यों? क्योंकि ये सूरज के सबसे पास में है, तो जो परिक्रमा भी जब ये करेगा तो ये कैसे परिक्रमा कर लेगा, जल्दी, सभी के कंपैरिजन में। तो अगर परिक्रमा की बात करी जाए तो ये अपना ऑर्बिट अराउंड कितने सन में, सन इन द 88 डेज में यहाँ पर कंप्लीट कर लेता है, ठीक है। ये 88 दिनों में सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। फिर अगर बात करते हैं यहाँ पर, ये भी देखिएगा इंपॉर्टेंट लिखा है, ये सारे ही क्वेश्चन, एक बार सबसे पहले ये याद रखिएगा, ये सारे ही फैक्ट वो फैक्ट है जो आपके एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। इसलिए इनको आप एक एक पॉइंट या फिर एक एक स्लाइड को है आप स्क्रीनशॉट लेके आप यहाँ से पढ़ सकते हैं, इससे एक भी क्वेश्चन जो है आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। किसी भी क्लास की पीपीटी में आपके जो क्वेश्चन बनते हैं सारे प्रीवियस ईयर से रिलेटेड या फिर मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट जो भी है या फिर कॉन्सेप्ट, तो हम आपको यहाँ पर बताते ही हैं, ठीक। तो यहाँ पर है कि वायुमंडल के अभाव के कारण, किसके कारण, वायुमंडल के अभाव के कारण, due to the absence of the atmosphere life is not possible on Mercury, ठीक है। वायुमंडल के अभाव के कारण जो है बुध पर जीवन संभव नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं संभव है? क्योंकि ये वायुमंडल का अभाव है कहाँ पर, बुध ग्रह में। अब क्यों है ऐसा? क्योंकि दिन जो है वो कैसा होता है, बहुत गर्म होता है, ठीक है, क्योंकि दिन जो है अति गर्म होता है और रातें बहुत बर्फीली होती है। अब दिन तो गर्म होगा ही, क्यों? क्योंकि ये सूरज के सबसे पास का ग्रह है, ठीक है, जस्ट सूरज के बाद का पहला ग्रह है हमारा, तो इतनी ज्यादा हीट आती है यहाँ पर कि यहाँ पर रहना हम आ, किसी के लिए या फिर मानव शरीर के लिए जो है पॉसिबल नहीं होता है, ठीक है। फिर अगर क्या पूछा जाए कि क्योंकि इसका जो तापांतर है सभी ग्रहों से कितना 560 डिग्री सेंटीग्रेड अधिक होता है, ठीक, कितना 560 डिग्री सेंटीग्रेड अधिक होने के कारण इसका जो तापमान है ये यहाँ पर हमको क्या होता है, अधिक देखने को मिलता है। फिर है, तो चलिए आप सारे समझ गए। फिर है कि बुध का एक दिन पृथ्वी के नब्बे दिन के बराबर होता है, तो इंटरेस्टिंग पॉइंट भी है, ठीक है। अगर आप बात करते हैं तो बुध का जो एक दिन है पृथ्वी के कितने नब्बे दिनों के यहाँ पर बराबर है। तो आप खुद भी सोच रहे होंगे कि हमारा पृथ्वी का नब्बे दिन और यहाँ पर क्या होगा, बुध का सिर्फ एक दिन होगा। फिर है यहाँ पर कि बुध का कोई उपग्रह नहीं है, यानी कि मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन कि बुध का कोई क्या है, उपग्रह नहीं है। यानी इसका क्या बोलेंगे कि यहाँ पर कोई जो है मरकरी का यहाँ पर कोई भी सैटेलाइट यहाँ पर हमको देखने को नहीं मिलता। इसके अध्ययन के लिए हमारा कौन सा मैसेंजर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी क्वेश्चन में पूछा जाता है, और मैरिनर, ठीक है, क्या होगा, मैरिनर कृत्रिम उपग्रह भेजे गए थे। तो मैसेंजर और मैरिनर ये याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये कौन से अकृत्रिम उपग्रह है, ठीक है, सैटेलाइट है जो कि किसके लिए है, यहाँ पर हमारे मरकरी या फिर बुध के लिए। तो चलिए एक बार जरा बुध के जल्दी जल्दी से पॉइंट एक बार रिपीट कर लेते हैं। अगर बुध की बात करते हैं तो ये सबसे छोटा, ठीक है, सूर्य के सबसे निकट का ग्रह है, ठीक है। अगर सूर्य के चक्कर लग परिक्रमा करने की बात करी जाए तो ये हमारे अट्ठासी डेज में ये कंप्लीट कर लेता है। इसमें वायुमंडल का क्या होता है, अभाव होता है। क्यों अभाव होता है? क्योंकि यहाँ की जो रातें होती हैं वो सूर्य के अधिक गर्म होती हैं और रात सॉरी दिन जो होता है वो अधिक गर्म होता है और रातें कैसी होती हैं, हमारी ठंडी होती है। क्यों? क्योंकि ये सूर्य के पास सबसे अधिक है और उनका तापांतर भी 560 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन कि बुध का कोई भी सैटेलाइट या फिर उपग्रह नहीं है। याद रखिएगा कि बुध का कोई भी यहाँ पर हमारा क्या है, उपग्रह नहीं है। और इसके अध्ययन के लिए मैसेंजर और क्या मैरिनस जैसे कृत्रिम उपग्रह भेजे गए हैं, ठीक है, क्या मैरिनस और हमारे क्या मैसेंजर, याद रखिएगा क्वेश्चन में ये भी पूछे जाते हैं, ठीक। और ये इन्होंने क्या काम किया था कि बुध की इमेज लाने में यहाँ पर मदद करी थी। तो अभी आप लोगों को ये क्लियर हो गया कि बुध के बारे में आपने पूरा पढ़ लिया। अब बुध के बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो क्या आता है, हमारा शुक्र आ जाता है, ठीक है, क्या आ जाता है हमारा वीनस, या फिर हमारा क्या आ जाता है, शुक्र आ जाता है। शुक्र की अगर बात करें तो ये अगर क्रम में बात करें तो ये कैसा ग्रह हो जाएगा, दूसरा ग्रह हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आपको पता है अगर क्रम में मैंने आपको सबसे पहले बताया कि जैसे ही बुध, बुध के बाद हमारा क्या आता है, शुक्र आता है। अगर जहां परिक्रमा, जैसे बुध पहला हो जाएगा तो शुक्र हमारा कैसा हो जाएगा, दूसरा ग्रह हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं परिक्रमा की, यानी कि अगर आ, कितने दिनों में ये अपनी orbit around the sun complete करता है, तो जैसे बुध 88 डेज में कर रहा था वैसे ही ये हमारा क्या 225 दिनों में यहाँ पर, यानी कि 225 दिन में ये सूरज की परिक्रमा करते हैं, ठीक है। कैसे करते हैं? सूरज की परिक्रमा यहाँ पर करते हैं। यह ग्रहों की सामान्य दिशा के विपरीत सूर्य की परिक्रमा कैसे करते हैं? पूरब से पश्चिम करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं? पूरब से पश्चिम करते हैं। तो आपको मैंने बताया था कि सिर्फ दो ग्रह ऐसे हैं जो कि विपरीत दिशा में गति करते हैं, जिसमें एक शुक्र था, ठीक है, और जिसमें एक हमारा कौन सा था? अरुण था। बाकी जितने ही ग्रह हैं वो कैसे पश्चिम से हमारे पूर्व पूरब की ओर गति करते हैं। सिर्फ शुक्र और अरुण ऐसे हैं जो उल्टा यानी कि पूरब से पश्चिम की ओर यहाँ पर हमारा मूव करते हैं। तो ये पॉइंट भी यहाँ पर अच्छा और इम्पोर्टेंट बन जाता है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। पृथ्वी के सबसे नजदीक का होने के, सबसे नजदीक ग्रह होने के कारण इसको क्या बोलते हैं? पृथ्वी की बहन भी बोलते हैं। क्यों? क्योंकि इसके बाद बुध शुक्र के बाद आपका क्या आ जाएगा? पृथ्वी आ जाएगा। जस्ट बगल में हमारा क्या है? हमारी पृथ्वी आ जाएगी। तो पृथ्वी के जस्ट बगल में होने के कारण इसको क्या बोलते हैं? अर्थ सिस्टर बोलते हैं। Due to the being the closest planet of the earth to earth, it is also called the earth sister, वहां पर हम लोग बोलते हैं। तो अच्छा फैक्ट भी बन रहा है, देखने में भी आपको अच्छा लग रहा होगा और इम्पोर्टेंट भी सारे ही यहाँ पर एक बार फिर से ये भी इम्पोर्टेंट हो जाता है। फिर क्या बोलते हैं? शुक्र ग्रह को क्या बोलते हैं? सांझ का तारा बोलते हैं, ठीक है, यानी कि इवनिंग स्टार, या फिर भोर का तारा बोलते हैं, यानी कि मॉर्निंग स्टार भी बोलते हैं। अब इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार इसलिए बोलते हैं, इसका भी एक कारण है, क्योंकि ये जो है पृथ्वी से हमें सूर्य अस्त और सूर्य उदय होने के टाइम पे दिखाई पड़ता है, ठीक है। और सबसे चमकता हुआ जो हमको दिखाई देता है वो क्या होता है? कौन सा हमारा ग्रह होता है? शुक्र ग्रह होता है। इस चीज को भी याद रखिएगा। तो ये सूर्यास्त और सूर्य उदय के टाइम पे दिखाई देने के कारण ये इसको हम लोग क्या बोलते हैं? इवनिंग स्टार या फिर मॉर्निंग स्टार भी बोलते हैं, ठीक है। फिर है कि इसका सर्वोच्च पर्वत, इसमें एक पर्वत पाया जाता है इस ग्रह में जो कि है हमारा मैक्सवेल, ठीक है, मैक्सवेल माउंटेन है, जो कि कितना हमारे शुक्र की सतह से ग्यारह, ग्यारह किलोमीटर तक ऊपर है। शुक्र की सतह से हमारा कितना है? ग्यारह किलोमीटर तक ऊंचाई पर ये हमारे स्थित है, ठीक है। तो अब आप लोगों ने शुक्र के पढ़ लिए कि दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है, बुध के बाद। उसके बाद एक दो सौ पच्चीस दिनों में अपनी क्या करता है? सूर्य की परिक्रमा पूरा करता है। उसके बाद सूर्य के परिक्रमण के क्या करता है? विपरीत यानी कि पूरब से पश्चिम की ओर घूर्णन करता है। पृथ्वी के सबसे निकटतम होने के कारण इसको क्या बोलते हैं? पृथ्वी की बहन बोलते हैं। सांझ का तारा यानी मॉर्निंग स्टार और इवनिंग स्टार भी इसको बोलते हैं, क्योंकि ये हमको चमकदार तरीके से सूरज में जब हमारा सूरज डूबता है और क्या होता है, उदय होता है, उस टाइम हमको ये दिखाई पड़ता है। फिर अगर नेक्स्ट की बात करते हैं तो शुक्र के अध्ययन के लिए क्या वो भेजा गया था? मैगलन। याद रखिएगा कि शुक्र के अध्ययन के लिए क्या भेजा गया था? यहाँ पर मैगलन भेजा गया था। फिर शुक्र का भी कोई उपग्रह नहीं है। बुध और शुक्र दो ऐसे उपग्रह हैं सॉरी ग्रह हैं या फिर प्लेनेट है जिनका क्या है कि कोई भी सैटेलाइट यहाँ पर नहीं है, याद रखिएगा, ठीक है। फिर शुक्र ग्रह में वायुमंडल में क्या है, 97% हमारी क्या पाई जाती है, कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है। इसकी सतह में जो है 80% भाग हमारा ज्वालामुखी मैदानों से भरा होता है। इसके वायुमंडल में क्या पाए जाते हैं, सल्फ्यूरिक अम्ल की बूंदों के क्या पाए जाते हैं, बादल पाए जाते हैं, ठीक है। तो इस बार इस पर स्लाइड को रिवाइज करते हैं। तो यहाँ पर इसके अध्ययन के लिए मैगलन मिशन भेजा गया था। बुध की तरह शुक्र का भी कोई सैटेलाइट यहाँ पर नहीं है और इसमें क्या पाया जाता है, 97% हमारा कार्बन डाइऑक्साइड या फिर हमारा हाँ कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर पाया जाता है और 80% भाग में इसके ज्वालामुखी मैदान यहाँ पर उपस्थित है और यहाँ पर इनकी वायुमंडल में सल्फ्यूरिक अम्ल की बूंदों के कारण यहाँ पर उसके बादल पाए जाते हैं। किसके, सल्फ्यूरिक अम्ल की, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी यहाँ पर निकल के आता है, ठीक है। अब शुक्र के बाद हमारा जब बुध हो गया, शुक्र हो गया, तो अब हमारी प्यारी पृथ्वी आ गई, ठीक है, अर्थ आ गई। तो अर्थ के बारे में भी यहाँ पर हम लोग कुछ फैक्ट अच्छे से जान लेते हैं। तो ये भी देखिएगा कि ये सूर्य से दूरी के क्रम में, ठीक है, कि earth is the third planet of the हमारा क्या हो जाएगा, sun in term of the distance हो जाएगा यहाँ पर। तो अगर हम बात करते हैं कि अर्थ जो है सूरज की दूरी के बीच में हमारा कैसा होगा, तीसरा ग्रह होगा, ठीक है, कैसा ग्रह होगा, तीसरा ग्रह होगा। आकार की दृष्टि में बात करें तो कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि अगर ग्रहों की बात करते हैं तो उसमें आकार की दृष्टि में जो है हमारी पृथ्वी का कौन सा स्थान है, बात याद रखिएगा सूर्य से दूरी के क्रम में हमारा कौन सा क्रम होगा, तीसरा होगा। पर अगर आकार की बात करी जाएगी तो जैसे कि बृहस्पति हमने आपको बताया, जुपिटर हमने आपको बताया कि सबसे बड़ा ग्रह है हमारा, उसी तरीके से अगर पूछ लिया जाए कि आकार की बात करते हैं तो पृथ्वी का जो स्थान है, ठीक है, वो कैसा होगा हमारा, fifth largest among the planet यहाँ पर हो जाएगा, ठीक। और अगर सूर्य से दूरी की बात करी जाएगी तो ये हमारा क्या होगा, third planet for the sun in the term of distance यहाँ पर हो जाएगा। अपने अक्ष पर ये कैसे घूमती है, पश्चिम से पूरब घूमती है। तो आपको ये मैंने फैक्ट अभी भी बताया कि सारे ही ग्रह जो हमारे हैं वो कैसे पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर घूमते हैं, सिर्फ किन ग्रहों को छोड़ के। तो अब आपको याद हो गया होगा वो हमारे कौन से हैं, शुक्र और अरुण यहाँ पर बसते हैं। तो पृथ्वी हमारी कैसे पश्चिम से पूरब की ओर घूर्णन करती है तथा ये अपने अक्ष पर कितना, साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है, कितना टिल्ड जो है, टिल्ड मतलब आप समझ गए होंगे कि ये एकदम ऐसे सीधी नहीं है। अभी जब हम आपको पृथ्वी पूरी तरीके से जब इसकी उत्पत्ति के बारे में बताएंगे तो यहाँ पर पूरा एक्सप्लेन करेंगे कि ये जो पृथ्वी है ये आखिर ऐसे टिल्ड क्यों है, ठीक। तो ये क्या होती है, अपने अक्ष से थोड़ा सा झुकी हुई है, हल्की सी इस तरीके से टेढ़ी है, ठीक है। तो इसी को ही अगर हम बात करते हैं तो ये क्या होगी, साढ़े तेईस डिग्री है। अब इसका कारण क्या है, ये आपका जब हमारा ये प्लेनेट के बाद जब पृथ्वी की उत्पत्ति आएगी तो उसमें हम आपको बताएंगे कि ये आखिर ऐसे क्यों झुकी हुई है साढ़े तेईस डिग्री अपने अक्ष पर, ठीक है। इसका आकार एक गोले के समान है, ठीक है। इसे इस जो आकार है या फिर आकृति को हम लोग क्या बोलते हैं, जियोइड, ठीक है, क्या बोलते हैं, जियोइड आकृति से यहाँ पर हम लोग इसको पृथ्वी को बोलते हैं। कभी कभी क्वेश्चन आ जाता है कि पृथ्वी का आकार कैसा है, तो वहां पर आपको गोलाकार, ठीक है, और भी ऐसे ऑप्शन दे दिए जाएंगे, पर स्पेसिफिक एक नाम दिया गया है पृथ्वी को, जो कि ना गोल है प्रॉपर और ना ही पूरी तरीके से कैसी है, चपटी है। ये कैसी है ना, गोल होते हुए हमारे जो ध्रुवों पर, ठीक है, हल्की सी चपटी है होने के कारण इसको एक स्पेसिफिक नाम दिया गया है, वो क्या होगा हमारा, जियोइड आकृति का होगा। तो याद रखिएगा आकार, इसका आकार एक गोले के समान तो है पर पूरी तरीके से गोला ना होने के कारण इसको क्या बोला गया है, जियोइड बोला गया है, ठीक है, क्लियर हो गया। फिर अगर हम बात करते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की, तो अगर नेक्स्ट स्लाइड की बात करते हैं तो इसमें सबसे पहला पॉइंट जो है कि इसके अगर परिक्रमण की बात करी जाए, ठीक है, किसकी बात करी जाए, परिक्रमण की, तो ये कितने दिनों में होगा, तीन सौ पैंसठ दिन में होगा, ठीक है, कितना होगा, तीन सौ पैंसठ दिन में यहाँ पर हमारा ये क्या होगी, पूरा सूर्य की पृथ्वी, सूर्य का चक्कर लगाती है। आपको पता है इसको वार्षिक गति भी कहते हैं। वार्षिक गति क्यों होती है, कैसे होती है, कब होती है, ये सब सारी चीजें जो हैं आपके मन में आ रही होंगी, पर याद रखिएगा ये जो हम हैं इसमें पृथ्वी की उत्पत्ति जब पढ़ेंगे तो पूरी चीजों की यहाँ पर बात करेंगे। अब ये क्या है, जो वार्षिक गति के साथ साथ दैनिक गति भी करती है, यानी कि रोटेशन भी करती है, वो हमारा कितना होगा, चौबीस घंटे का होगा। अब क्या है कि पानी की उपस्थिति के कारण, वायुमंडल की उपस्थिति के कारण यहाँ क्या है, जीवन संभव है, ठीक है, गैसेस हैं, ठीक है, और सबसे जरूरी चीज हमारा क्या, पानी, तो इनकी उपस्थिति के कारण यहाँ पर क्या है, जीवन संभव है। और पानी की उपस्थिति के कारण हमारी पृथ्वी को क्या कहा जाता है, ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। Due to the presence of the water it's called the blue planet बोला जाता है किसको, पृथ्वी को। इस चीज को भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, तो क्लियर हो गया होगा। फिर अगर नेक्स्ट स्लाइड की यहाँ पर हम लोग बात करते हैं तो सूर्य पृथ्वी से संबंधित जो है हमारे कुछ तत्व हैं, इनको भी देख लीजिएगा, ये भी कभी कभी एग्जाम में आ जाता है। आयु की बात की जाए तो फोर पॉइंट सिक्स बिलियन हो जाएगी। आकृति हम आपको बता ही चुके हैं कैसे, जियोड हिंदी और English दोनों में। जलीय भाग कितना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, सारे ही फैक्ट कितने हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सेवेंटी वन परसेंट हमारा क्या है, वाटर हमारा है। फिर उसके बाद इस लैंड एरिया की बात करते हैं तो कितना, ट्वेंटी नाइन परसेंट है, याद रखिएगा। और अगर औसत सारे तत्वों की बात जितना बचता है फाइव पॉइंट हमारा कितना हो जाएगा, फाइव टू यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो याद रखिएगा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक ये सारे ही बनते हैं कि अगर पृथ्वी की आयु तो हमारा फोर पॉइंट सिक्स बिलियन वर्ष हो जाएगा। शेप की बात करते हैं तो जियोड मोस्ट इंपॉर्टेंट, जलीय भाग पृथ्वी पर सेवेंटी वन परसेंट, स्थल भाग लैंड एरिया हमारा कितना ट्वेंटी नाइन परसेंट और औसत हमारा कितना बचता है फाइव पॉइंट फाइव टू यहाँ पर बचता है। तो आज ही थी सबसे पहले हमने जाना कि Solar System या फिर हमारा जैसे यूनिवर्स के बाद हमने Solar System को पढ़ा कि Solar System क्या है।
उसके बाद यूनिवर्स में आने वाले सारे ही प्लैनेट्स को एक एक करके यहाँ पर हम लोगों ने लास्ट क्लास में देखा। अगर हम लास्ट क्लास की बात करें या फिर अगर रिवीजन के तौर पर हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे हम लोग किसकी, Solar System की। अगर Solar System की बात करते हैं कि Solar System किसको कहते हैं, एक डेफिनेशन पे अगर उसकी बात करेंगे तो हम कह सकते हैं कि जो हमारे ब्रह्मांड में क्या सूर्य और सारे ग्रहों का जो संयुक्त रूप है, धूमकेतु, उपग्रह, ठीक है, और उल्कापिंड जो भी पाई जाती है संयुक्त रूप से इनको हम लोग क्या बोलते हैं, Solar System बोलते हैं। जहां हमने सबसे पहले किसकी बात करी थी, अपने सूरज की करी थी, ठीक है, यानी कि सूर्य जो कि हमारा क्या था, प्लैनेट्स को एनर्जी और क्या लाइट प्रदान करता है। क्यों? और अगर हम बात करें तो हमने आपको ये भी बताया था कि जो ग्रह होते हैं हमारे, यानी कि प्लैनेट्स होते हैं, उनमें स्वयं का प्रकाश नहीं होता, उनको जो प्रकाश मिलता है वो किससे मिलता है, हमारे सूरज से। और जो उनमें जो एनर्जी पावर भी क्रिएट होती है वो किसके द्वारा होती है, सूर्य के प्रकाश से होती है। अगर सूर्य के प्रकाश की बात करी जाए तो हमने आपको बताया था ये नाभिकीय संलयन के द्वारा पूरी होती है। अगर नाभिकीय संलयन की बात करते हैं तो इसमें क्या होता है, इसमें हमारा जो हाइड्रोजन होता है वो क्या होता है, लगातार हीलियम में कन्वर्ट होता जाता है, ठीक है। वो क्या होगा, अगर लगातार हीलियम में कन्वर्ट होता है तो जो है एनर्जी को प्रोड्यूस करता है और साथ ही साथ क्या करता है, रोशनी भी हमारे देखता है, ठीक है। अगर सूरज की दिखने की बात करें कि सूरज का जो हिस्सा हमें देखने को मिलता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, आ, प्रकाश मंडल या फिर फोटोस्फीयर बोलते हैं। सबसे आखिरी भाग, सबसे अंदर की भाग की बात करें तो हमने उसको बताया था कि क्या बोलते हैं, कोर या फिर क्रोट करके उसको बोलेंगे। अगर सबसे बाहरी जो हमें दिखता है वो कब, सूर्य, जब सूर्य ग्रहण पड़ता है तो जो सबसे रिंग लाइक स्ट्रक्चर हमें डायमंड शेप में एकदम सबसे चमकीला दिखता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, कोरोना यहाँ पर बोलते हैं। तो सबसे पहले सूरज का अगर क्रम की बात करी जाए तो सबसे पहले क्रोट, फिर हमारा क्या आ जाएगा, क्रोमोस्फीयर, फिर फोटोस्फीयर और फिर हमारा क्या आएगा, कोरोना। ये हमारे क्या होते हैं, सूर्य के भाग होते हैं, ठीक है। फिर उसमें हमने सबसे पहले ग्रह की बात करी थी। सबसे पहला ग्रह जो था वो हमारा कौन सा था, बुध ग्रह था, ठीक है। कौन सा था, बुध ग्रह था। अगर बुध ग्रह की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो आप सभी को हमने बताया था कि बुध ग्रह है वो कैसा ग्रह है, सूरज के सबसे निकटतम ग्रह है। और यहाँ पर हमने अगर ग्रहों की बात करी थी तो देखिएगा एक बार फिर से, अगर कुछ इस तरीके से हमने आपको Solar System में बताया था तो Solar System में हमने सबसे पहले बताया था कि सबसे पहले क्रम में अगर देखेंगे तो बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल आएगा। फिर क्या होगा, बृहस्पति, शनि और अरुण और वरुण यहाँ पर आएंगे। अगर हम ग्रहों के क्रम की बात करते हैं तो आप जब देख रहे होंगे स्क्रीन पे, ये हमें कैसे आकार में छोटे दिखेंगे। आकार में छोटे दिखने का ये कारण हो सक, ये कारण है उनका, क्योंकि उनका जो घनत्व होता है वो सर्वाधिक होता है, ठीक है। सर्वाधिक होने के कारण उनके जो, क्यों अच्छा ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इनका निर्माण होता है वो किनसे होता है, भारी पदार्थों से होता है, ठीक है। कैसे होता है, जब ब्रह्मांड के हमने आपको यूनिवर्स की जब कहानी बताई थी तो हमने बताया था कि एक जो विस्फोट हुआ था जो अग्निपिंड में या फिर जो तत्व हुआ था, तो जब भी कोई किसी में हमारा विस्फोट होता है तो उसमें हम सबसे पहले क्या देखते हैं कि भारी पदार्थ जो होते हैं वो पास में गिरते हैं और जो गैसियस या फिर हल्के पदार्थ होते हैं वो थोड़े से दूर गिरते हैं। तो यही कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगा। जब आप यहाँ पर देख रहे होंगे तो ये जो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल है ये आकार में छोटे हैं, पर क्यों छोटे हैं? क्योंकि इनका घनत्व जो है वो कैसा है, अधिक है। और घनत्व अधिक होने का क्या कारण है? क्योंकि इनका निर्माण जो हुआ है वो किससे हुआ है, भारी पदार्थों से हुआ है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं अगर जुपिटर की, सैटर्न और यूरेनस और नेपच्यून की, यानी कि हम किसके, बृहस्पति, शनि और अरुण की बात करते हैं, अरुण और वरुण की, तो यहाँ पर बात याद रखिएगा कि ये कैसे होंगे, ये हमारे बाहरी ग्रह कहलाते हैं, ठीक है। बाहरी ग्रह क्यों कहलाते हैं? क्योंकि ये हल्के पदार्थ से बने होते हैं। हल्के पदार्थ से बने होने के कारण इनका जो घनत्व है वो कैसा होता है, यहाँ पर कम होता है, ठीक है। और घनत्व कम होगा, याद रखिएगा कि जब इनकी डेंसिटी जो है वो कैसी होगी, कम होगी जब किसी उसकी, तो आकार क्या होगा, आकार हमेशा बड़ा होगा, ठीक है। कैसा होगा आकार, हमेशा याद रखिएगा कैसा होगा, बड़ा होगा। तो वही हमारे अगर हम बड़े ग्रहों की बात करें तो सबसे बड़ा ग्रह हमारा कौन सा है, बृहस्पति है, ठीक है। बृहस्पति की बात करेंगे तो ये कैसा ग्रह है, सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। सबसे बड़ा आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है कि सबसे बड़ा अगर हम ग्रह पूछे तो वो हमारा कौन सा हो जाएगा, जुपिटर हो जाएगा। वहीं अगर सबसे छोटे की बात करें तो स्क्रीन में आपको दिख रहा होगा कि अगर हम बुध की बात करते हैं या हमारा मरकरी की बात करते हैं तो कैसा होगा, सबसे छोटा ग्रह ये हमारा हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, सबसे छोटा ग्रह हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोगों को क्लियर हो गया। और सबसे पहले एक बार क्रम भी याद रखिएगा कि बुध, शुक्र, पृथ्वी और मंगल, फिर हमारा क्या, बृहस्पति, शनि और अरुण और वरुण यहीं पर होगा। English में देख लेते हैं, मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स हमारा, फिर जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस और नेपच्यून यहाँ पर हमारा क्रम हो जाएगा। फिर हमने उस दिन सबसे पहले मरकरी यानी कि बुध की बात करी थी, हमने बताया था सूर्य के सबसे नजदीक और सबसे छोटा ग्रह है। बुध का कोई उपग्रह नहीं होता। सबसे पहला पॉइंट हमने आपको यही बताया था कि बुध जो है उसका क्या होता है, कोई सैटेलाइट या फिर उपग्रह जो होता है वो नहीं होता है। उपग्रह ना होने उपग्रह नहीं होने के कारण यहाँ पर दो हमारे बुध और शुक्र दोनों ही ऐसे ग्रह हैं जिनके क्या है, उपग्रह या फिर सैटेलाइट या फिर मून नहीं होते हैं, ठीक है। इस चीज को भी यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा। चलिए ठीक है, फिर हम बात करते हैं अगर किसकी बात, अगर हम लोग बात करते हैं बुध की, तो बुध जो है हमारे सूर्य के चक्कर कितने दिनों में लगाता है, हमने आपको बताया था 88 डेज में बनाता है। तो यहाँ पर सबसे सबसे जो पॉइंट निकल के आ रहे हैं मरकरी की, ये सबसे छोटा हमारा ग्रह है, ठीक है। अगर सौरमंडल के क्रम में देखा जाए तो सबसे पहला ग्रह है, ठीक है, सबसे छोटा ग्रह है, और उसके बाद इसका उपग्रह यहाँ पर नहीं पाया जाता, ये सूर्य की परिक्रमा 88 डेज में कर लेता है। उसके बाद अगर हम किसकी बात करते हैं, शुक्र की या फिर वीनस की, तो यहाँ पर वीनस का भी कोई उपग्रह नहीं है। तो यानी यहाँ दो ग्रह ऐसे हैं, शुक्र और कौन से हमारे शुक्र और हमारा मरकरी, यानी कि बुध और शुक्र ऐसे उपग्रह हैं जिनके क्या है यहाँ पर उपग्रह हमको देखने को नहीं मिलते, ठीक है। और ये सूर्य की परिक्रमा 225 डेज में यहाँ पर कर लेता है। फिर यहाँ पर एक अच्छा सा जो फैक्ट निकल के आता है वो हमारा क्या निकल के आता है कि सिर्फ दो ग्रह ऐसे हैं, ठीक है, यानी कि दो ग्रह हमारे ऐसे हैं जिसमें कि शुक्र एक है। सारे ही जो ग्रह होते हैं वो सूर्य की परिक्रमा कैसे लगाते हैं, आप सभी को हमने बताया था कि जो सारे ही ग्रह होते हैं वो शुक्र जो सूरज की परिक्रमा है वो पूरब से कैसे लगाते हैं, पश्चिम लगाते हैं, ठीक है, सॉरी पश्चिम से पूरब लगाते हैं। इस चीज को भी याद रखिएगा कि सारे ही ग्रह जो है वो अगर उनके क्रम की बात कर ले या फिर चक्कर की बात कर ले तो ये कैसे है, सारे ही पश्चिम से पूरब दिशा की ओर हमारे चक्कर लगाते हैं, पर हमारे शुक्र और अरुण ही ऐसे हैं जो कैसे पूरब से पश्चिम घूमते हैं, यानी कि दो ही ग्रह ऐसे हैं जो हमारा क्या उल्टा मूव करते हैं। तो उसमें से एक हमारा कौन हो जाएगा, हमारा शुक्र हो जाएगा, ठीक है। फिर हमने यहाँ पर पृथ्वी की बात करी थी तो पृथ्वी के भी हमने आपको फैक्ट बताए थे कि पृथ्वी का रोटेशन होता है, ठीक है, और परिक्रमण काल होता है, और जो कि हमारा कहते हैं तीन सौ पैंसठ दिन के करीबन बताया था, चौबीस दिन में दैनिक गति और वार्षिक गति हमारा अर्थ करता है। क्रम की बात करी जाए तो तीसरे नंबर में हमारे क्या होगा, क्रम आता है पृथ्वी का। और भी यहाँ पर हमने सारे प्रश्न बात किए थे, ठीक है। तो आज का क्लियर हुआ। फिर हम रिपीट क्लास के बाद अगर आज आज के टॉपिक की बात करते हैं तो हमारा बुध शुक्र जो हो गया था और पृथ्वी हो गया था। उसके बाद हमारा जो ग्रह बच के आ रहा है वो कौन सा है, मंगल, ठीक है। अगर मंगल ग्रह की हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो मंगल ग्रह में यहाँ पर लिखा है कि सूर्य से दूरी के क्रम में ये कैसा ग्रह है, चौथा ग्रह है। याद रखिएगा कैसा ग्रह है, सबसे याद रखिए चौथा ग्रह है, ठीक है। किसके बाद, पृथ्वी के बाद। तो हमने पृथ्वी तक पढ़ लिया था, यानी कि हमने यहाँ पर बुध पढ़ा, फिर शुक्र पढ़ा, फिर पृथ्वी पढ़ा, और आज की क्लास जो हम स्टार्ट करने वाले हैं जिस प्लेनेट की, वो क्या होगा, हमारा मंगल या फिर मार्स होगा, ठीक है। अभी तक की क्लास आप लोगों को क्लियर भी हो गई होगी, इसीलिए मैंने आपको रिवीजन करा दिया कि जो भी मेन पॉइंट थे अभी तक के आपके सैटेलाइट के या फिर हमारे मून जो थे, सॉरी जो प्लैनेट्स थे, जो तीन प्लैनेट पढ़े थे उनके बारे में हम लोगों ने यहाँ पर बात करी थी। अब हम आज की क्लास जो स्टार्ट करने वाले हैं वो किससे होगी, मंगल से स्टार्ट होगी। तो ये सूर्य की दूरी के क्रम में कैसा है, चौथा है। सबसे पहली चीज तो यही याद रखिएगा कि इट इज द हमारा fourth planet in the order of the distance of the sun after the earth यहाँ पर हो जाएगा। ये सूर्य की परिक्रमा कैसे करता है, हमारा सिक्स एट्टी सेवन दिनों में करता है। जैसे बुध जो था वो हमारा कितने दिनों में कर रहा था, एटी एट डेज में, ठीक है। बुध के बाद शुक्र हमारा दो सौ पच्चीस दिनों में, यानी कि 225 डेज में। फिर हमारी पृथ्वी यानी कि अर्थ आ रही थी वो कितना हमारा तीन सौ पैंसठ दिनों में कर रही थी। फिर जैसे ही जैसे क्रम बढ़ता जाएगा तो सूर्य का मूवमेंट जो है घेर, जैसे जैसे उसका क्या होगा, आ, कक्षा में ऑर्बिट में ज्यादा जगह आती जाएगी, वैसे वैसे उनके चक्कर लगाने का क्रम भी बढ़ता चला जाएगा। तो यहाँ पर सिक्स सिक्सटी एटी सेवन दिनों में ये क्या करता है, सूरज की परिक्रमा को पूरा करता है। इस चीज को भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इसकी सतह कैसी होती है, लाल रंग की होती है। The red colour of its surface it's due to the presence of क्या, आयरन ऑक्साइड, ठीक है, यानी कि लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पर फैक्ट बनता है कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि जो मंगल ग्रह है उसका जो कलर है वो लाल है, आखिर किस वजह से है, तो आप यहाँ पर बताएंगे क्योंकि मंगल ग्रह में क्या उपस्थित है, हमारा आयरन ऑक्साइड या फिर लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण इसको क्या कहते हैं हम लोग, रेड प्लेनेट भी कहते हैं। तो यहाँ पर आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट अभी तक में निकल के आया, तो ये याद रखिएगा कि सूर्य की दूरी के क्रम में चौथा है, तो यानी क्रम तो आपको अगर प्लेनेट या फिर Solar System पढ़ रहे हैं तो क्रम तो आपको याद करना ही होगा, ठीक है, तो ये तो इंपॉर्टेंट हो जाता है। दिन जैसे जैसे क्रम बढ़ता जाएगा वैसे वैसे सूरज की दूरी का हमारा क्या होगा, क्रम भी धीरे धीरे बढ़ता जाएगा या फिर दिनों में वृद्धि होती जाएगी। फिर अगर हम इसको बोलते हैं तो इसको क्या बोलते हैं, रेड प्लेनेट बोलते हैं। इसका रीजन क्या है कि व्हाट वाज द रीजन कि ये रेड प्लेनेट कहलाता है, तो ये किसकी वजह से कहलाता है, लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण इसको क्या बोलते हैं हम लोग, लाल ग्रह भी बोलते हैं। At atmosphere content the carbon dioxide, nitrogen and the क्या पाया जाता है, इन जो होती है हमारी अक्रिय गैस, यानी कि इनरेस्ट जो भी गैसेज होती हैं कि इसके वायुमंडल में हमको कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन और अक्रिय गैसेज भी देखने को मिलती हैं। तो ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है कि कार्बन डाइऑक्साइड सभी में आपने ज़्यादातर देखा था, उस दिन भी जब मैंने आपको पढ़ाया था तो कार्बन डाइऑक्साइड हमें किसमें देखने को मिला था, शुक्र में भी देखने को मिला था। पर ये चीज याद रखिएगा इसमें अक्रिय या फिर इनरेस्ट गैसेस भी जो है वो पाई जाती है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि अक्रिय गैसों की उपस्थिति किस प्लेनेट में होती है, तो आप बता सकते हैं मंगल या फिर हमारे किसमें, मार्स में, यहाँ पर हमारे प्लेनेट जो है किसकी इनरेस्ट गैस या फिर अक्रिय गैसें पाई जाती है। इसकी घूर्णन गति क्या होती है, पृथ्वी के समान होती है, ठीक है, क्या होती है, पृथ्वी के समान। तो हमने आपको एक फैक्ट और भी बहुत अच्छे से याद करवाए थे, अभी मुझे याद आया कि शुक्र को जो होता है वो क्या बोलते हैं, पृथ्वी की बहन बोलते हैं, ठीक है, पृथ्वी की बहन बोलते हैं क्यों, क्योंकि जो उसका आकार है वो किसके, पृथ्वी के समान है, ठीक है, और पृथ्वी के पास भी पाया जाता है। शुक्र के बाद तुरंत हमारा क्या आ जाता है, पृथ्वी आ जाता है, ठीक है, बुध शुक्र पृथ्वी, ठीक है, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, पृथ्वी की बहन भी बोलते हैं। किसको, शुक्र की बात कर रहे हैं यहाँ पर, याद रखिएगा। और इस शुक्र को ही हम लोग भोर का तारा और सांझ का तारा भी कहते हैं, इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, क्योंकि सूर्य उदय और सूर्य अस्त के समय ये क्या होता है, हमको पृथ्वी से साफ दिखाई पड़ता है, ठीक है, इस वजह से इसको क्या बोलते हैं हम, इवनिंग स्टार या फिर मॉर्निंग स्टार के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं कि इसकी घूर्णन गति क्या है, पृथ्वी के समान है। पृथ्वी के समान इसकी घूर्णन गति होने के कारण इसमें क्या होता है, ऋतुएं भी पाई जाती हैं। अगर हम बात करें तो इसमें क्या होगा, आप लोगों को ऋतुएं भी पाई जाती हैं, यानी कि हम आपको अगर इसमें बताते हैं क्यों ऐसा, इस वजह से होता है क्योंकि ये पृथ्वी के सबसे करीबन होने की वजह से, और इसमें ही हम आप लोगों ने भी देखा होगा कि पृथ्वी के बाद अगर जीवन की सबसे अधिक संभावना किसी ग्रह में देखी गई है तो वो किस ग्रह में देखी गई है, मंगल ग्रह में देखी गई है। और क्यों देखी गई है, क्योंकि इसका जो है इसमें सबसे पहले जो हमारी ऋतुएं पाई जाती है, ऋतुएं पाए जाने के साथ साथ क्या होता है, जो घूर्णन गति भी होती है वो किसके समान होती है, पृथ्वी के समान होती है। इस वजह से यहाँ पर जो संभावना हमको देखने को मिलती है वो किसके समान हमको देखने को मिलती है, पृथ्वी के समान देखने को मिलती है। तो अगर आपके सभी को स्क्रीनशॉट लेना है, याद रखिएगा यहाँ पर सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक चल रहे हैं और जितने भी चीजें होंगी वहां पर सारे क्वेश्चंस जो होंगे वो कैसे होंगे, यहाँ पर हमारे सारे रिपीटेड क्वेश्चन से ही रिलेटेड हमने आपकी ये पीपीटी तैयार करी। तो अगर आप लोगों को यहाँ पर स्क्रीनशॉट भी लेना है तो यहाँ पर आप लोग लेते चलिएगा, ठीक है। चलिए क्लियर हुआ। तो यहाँ पर मंगल का देख लिया। अब मंगल के बाद अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर मंगल में ही देखिए अभी पॉइंट और भी बाकी थे। तो यहाँ पर लिखा है मंगल में क्या होता है, सीजन या फिर क्या पाई जाती है, ऋतुएं पाई जाती है। तो यही सब संभावनाएं जो हैं वो हमको क्या बताती है कि मार्स में भी शायद जीवन की उपस्थिति हम लोग दर्ज कर सकते हैं आने वाले समय में। इस ग्रह का सबसे ऊंचा पर्वत क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, सबसे ऊंचा पर्वत क्या है, निक्स ओलंपिया, ठीक है। निक्स ओलंपिया जो है वो सबसे ऊंचा पर्वत है और ये माउंट एवरेस्ट से कितना, तीन गुना बड़ा है। अब आप खुद भी सोच सकते हैं कितना बड़ा है, तीन गुना ये जो है माउंट एवरेस्ट जो कि हमारी सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है, उससे सबसे बड़ा है, मतलब उससे भी ये ऊंचा है, कितना हमने आपको बता दिया, तीन गुना। तो यहाँ पर क्या है कि इस ग्रह का सबसे ऊंचा पर्वत क्या है हमारा, निक्स ओलंपिया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सीधे सीधे आपके पेपर में यहाँ पर पूछा जा सकता है कि निक्स ओलंपिया जो है वो क्या है और किस मास में यहाँ पर पाया जाता है। तो आपसे पहला क्वेश्चन तो यही बनता है कि निक्स ओलंपिया जो है ज्वालामुखी आ सकता है, ठीक है, आपके ऑप्शन में पर्वत आ सकता है या फिर क्या आ सकता है कि हाँ प्लेटू है, क्या चीज है, ठीक है, या फिर क्या है, पीक है कोई। तो आप बताएंगे कि ये क्या है, एक पर्वत है जो कि किसमें, मंगल ग्रह में पाए जाने वाला सबसे ऊंचा, ठीक है, सबसे ऊंचाई पर पर्वत स्थित होने वाला हमारा क्या है, निक्स ओलंपिया है। फिर अगर इसकी मून की बात करते हैं, ठीक है, तो फोबोस और डिमोस, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट फिर से याद रखिएगा कि फोबोस और डिमोस मंगल के क्या है, दो उपग्रह हैं, ठीक है, क्या है, दो उपग्रह या फिर क्या है, मून्स है। डिमोस सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। कैसा है, सबसे छोटा उपग्रह। तो आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन रहे हैं कि एक तो आपका निक्स ओलंपिया जो कि मंगल ग्रह में पाए जाने वाला क्या है, हमारा सबसे ऊंचा पर्वत है, ठीक है। इसके उपग्रहों की बात करें यानी कि मून की बात करते हैं तो फोबोस और डिमोस हमारे क्या है, इसके दो उपग्रह हैं, जिसमें जो डिमोस है वो सौर मंडल का ही सबसे छोटा हमारा क्या है, उपग्रह है, ठीक है। याद रखिएगा सबसे छोटा उपग्रह किसका है हमारा, पूरे सौर मंडल का। तो क्वेश्चन आपसे ये बन सकता है कि जो डिमोस जो कि हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह है, ठीक है, वो किसका उपग्रह है, यानी कि किस हमारे प्लेनेट का हमारा सैटेलाइट या फिर मून है, तो आप बताएंगे किसका है, ये मंगल का है, ठीक है, किसका है, मंगल का है, जो कि हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा उपग्रह है और ये मंगल का उपग्रह है, ठीक है। तो याद रखिए फिनिक्स, मार्स हमारा स्प्लिट मंगल में अध्ययन हेतु भेजे गए क्या है, मानव रहित सैटेलाइट है, ठीक है। यहाँ पर फोनिक्स हो गया, मार्स हो गया, मार्स लैंडर हो गया, स्प्रिट हो गया, ये आर द हमारे क्या है, आ,।
स्कार्फ्ट है जो कि has been the send of the study of the Mars यहाँ पर हमारा हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट सारे पॉइंट निकल के आ रहे हैं, इनको भी एक एक करके आप लोग देखते हुए चलिएगा। चलिए ठीक है, क्लियर हुआ। फिर उसके बाद अगर हम लोग नेक्स्ट बात करते हैं, यहाँ पर हमारा नेक्स्ट क्या आएगा, ठीक है, मंगल के बाद हमारा क्या आ गया, बृहस्पति आ गया, यानी कि जुपिटर की यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। तो जुपिटर का तो सबसे पहला पॉइंट ही यही पर बन रहा है कि ये आकार में कैसा है, सबसे बड़ा है, ठीक है। क्रम की बात कर ले तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, ठीक है, और मंगल के बाद हमारा क्या आ जाता है, बृहस्पति आ जाता है। तो यह सौर मंडल का कैसा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। It is the largest planet of the solar system यहाँ पर हो जाएगा। Jupiter has the highest number of moon with the total of 92 including हमारा क्या हो जाएगा 12 रिसेंटली डिस्कवर्ड है, ठीक है। याद रखिएगा पहले इनकी जो संख्या थी कुछ कम थी, ठीक है, जिसमें हमारा क्या हुआ था कि बृहस्पति इस बृहस्पति जो था हमारा अभी उपग्रह वाला सबसे अधिक था, ठीक है, यानी कि सबसे अधिक अगर हम पूछे जाए कि उपग्रह किसमें पाए जाते हैं तो आप बता सकते हैं बृहस्पति या फिर हमारा किसमें, जुपिटर में होता है, ठीक है, किसमें, जुपिटर में होता है। पर आप अभी बोलेंगे कि जुपिटर में हमारे होने से पहले हमारा किसमें, शनि में था, पर अभी इसकी नए इसमें क्या हुआ, बारह नए उपग्रहों की खोज करी, जो कि हमने यहाँ पर लिखा है कि बारह नए, ठीक है। अभी रिसेंट में खोज होने की वजह से फिर से बृहस्पति जो है सबसे अधिक उपग्रह वाला हो गया। इससे पहले कौन से था हमारा, सबसे पहले हमारा बृहस्पति था, फिर बीच में शनि हो गया था और फिर से हमारा क्या हो गया, बृहस्पति हो गया। अभी अभी बारह मून जो है इसमें फिर से खोजे गए हैं। तो बृहस्पति सर्वाधिक उपग्रह वाला ग्रह है, इसके पास उपग्रहों की संख्या कितनी है, बानवे है। अभी रिसेंट की बात करी जाए तो कितनी हो गई है, बानवे हो गई है, जिसमें क्या थे बारह अभी न्यूली ऐड हुए हैं, ठीक है, क्या हुआ है, न्यूली ऐड हुए हैं यहाँ पर, जिसमें हमारा गैमीड, गैमीड नाम का जो हमारा क्या है उपग्रह है, ठीक है, किस नाम का, गैमीड नाम का जो उपग्रह है वो सबसे बड़ा उपग्रह है, ठीक है। सबसे हमारे सौर मंडल का सबसे छोटा पूछा जाएगा तो कौन सा हो जाएगा, डीमोस हो जाएगा, जो कि किसका है, मंगल का है। पर अगर पूछा जाए सौर मंडल का सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है तो आप बता सकेंगे कि बृहस्पति का जो गैमीड है वो हमारा कैसा है, सो, हमारे Solar System का सबसे बड़ा हमारा क्या है, मून है यहाँ पर, ठीक है। तो Ganymede is the largest moon of the solar system यहाँ पर हो जाएगा। तो बृहस्पति सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह था, इसके पास उपग्रहों की संख्या कितनी थी, कितनी है रिसेंट में बानवे है, जो कि अभी कितने बारह नए खोज के किए गए, जिसमें गैमीड जो है हमारा क्या है, सबसे बड़ा उपग्रह हो जाएगा। अब अगर सूर्य की परिक्रमा की बात करें तो जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाएगी, क्रम बढ़ता जाएगा, वैसे ही क्या होगी, सूरज की परिक्रमा का भी समय जो है वो बढ़ता चला जाएगा। तो ये कितने इलेवन पॉइंट नाइन वर्ष, आपको सोच रहे होंगे कि अब ये ईयर्स की बात आ गई है, तो अब यहाँ पर देखिए जैसे जैसे दिन चल रहे थे, अब ये दिन कैसे साल में कन्वर्ट हो रहे हैं, क्यों हो रहे हैं, क्योंकि ये सूर्य से धीरे धीरे दूरी यहाँ पर हमारी बढ़ रही है। अगर हम बृहस्पति की बात करें, it's completed its orbit around the sun approximately हमारा 11.9 हमारा कितना हो जाएगा, 9 ईयर में ये क्या होता है, सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। उपग्रहों की संख्या सर्वाधिक होने के कारण बृहस्पति को यानी कि जुपिटर को हम लोग क्या बोलते हैं, लघु सौर ग्रह भी बोलते हैं। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये भी बनता है, अगर आपसे पूछ लिया जाए due to the largest number of the moon Jupiter is also called the mini solar system, यहाँ पर हमारा हो जाएगा। ठीक है, क्या होगा, मिनी Solar System यहाँ पर हो जाएगा। तो अगर इस स्क्रीन की बात करें या फिर जुपिटर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमारे मोस्ट क्या निकल के आता है, it is the largest planet of our solar system, सबसे बड़ा ग्रह होगा। ठीक है, बृहस्पति सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह है, इसके पास उपग्रहों की संख्या कितनी है, 92 है, जिसमें 12 नए उपग्रह हाल में ही खोजे गए। Jupiter has the highest number of the moons which is the total number of 92 including यहाँ पर कितने हो जाएंगे, 12 रिसेंटली डिस्कवर्ड यहाँ पर हमारे हो जाएंगे। ठीक है, अगर सौरमंडल के सबसे बड़े हमारे मून की, लार्जेस्ट मून की बात करें जो कि हमारे सौरमंडल के साथ साथ जुपिटर का भी सबसे बड़ा उपग्रह है, तो वो हमारा इट्स कॉल्ड क्या हो जाएगा, गैमीड हो जाएगा। ठीक है, याद रखिएगा Ganymede is the largest moon of the Jupiter and the solar system is also. ठीक है, फिर ये सूर्य की परिक्रमा अगर यहाँ पर तो 11.9 वर्ष में लगता है। उपग्रहों की संख्या सर्वाधिक होने के कारण Jupiter is also called the mini mini solar system यहाँ पर हो जाएगा। तो इस स्क्रीन में आपको समझ में आ गया यहाँ पर हमारे क्या क्या पॉइंट जो है हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बन रहे थे। ठीक है, क्लियर हुआ। फिर अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं यहीं पर ही, तो अभी हमारा क्या चल रहा है, जुपिटर ही चल रहा है। इसमें हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं तो इसके वायुमंडल में हमारा क्या क्या हो रहा है, पाया जा रहा है, हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और क्या हो रहा है, अमोनिया जैसी गैसेस पाई जा रही हैं। कौन कौन सी गैसें इसके वायुमंडल में अगर हम बात करें atmosphere content hydrogen, helium, methane and the ammonium gases यहाँ पर हमारी पाई जाती हैं। ठीक है, तो इस चीज को भी याद रखिएगा। अगर हमने आपको बताया अक्रिय गैसों की बात करी जाए, ठीक है, अक्रिय गैसों से पाए जिसमें जिस प्लेनेट में पाई जाती है तो वो अभी हमने आपको पढ़ाया था, क्या था, हमारा मंगल ग्रह था। ठीक है, याद रखिएगा। अगर क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि हमारी जो अक्रिय गैसें हैं वो किसमें पाई जाती हैं, तो आप बताएंगे मंगल गैस में पाई जाती है। पर वायुमंडल में हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन और अमोनिया जैसी जो गैसें पाई जाती हैं वो किसमें पाई जाती है, हमारी जुपिटर में पाई जाती है। बृहस्पति अपनी ऊर्जा प्रवाह के कारण अपने वायुमंडल में कैसा लाल तूफानी चक्र तूफानी चक्रवाती क्षेत्र जो है देखने को मिलते हैं। कहाँ पर, अगर आपको क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि चक्रवात लाल चक्रवाती तूफान जो है किस ग्रह में देखने को मिलते हैं, तो आप सोचेंगे कि रेड तो लौह ऑक्साइड पाया जाता है हमारे मंगल में, ठीक है, जिसके कारण इसको हम लोग लाल ग्रह भी कहते हैं, तो ये मंगल ही हो सकता है, पर नहीं, ये आपका आंसर जो है वो क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। ये जुपिटर में होता है। लाल चक्रवाती तूफान जो चलते हैं वो हमारे किस में चलते हैं, बृहस्पति या फिर जुपिटर में चलते हैं। आप इसको मंगल भी सोच सकते हैं, क्योंकि अगर आपके ऑप्शन में मंगल दिया होगा तो पर आप ये सोचेंगे कि उसको लाल ग्रह कहते हैं, मंगल को ही लाल ग्रह कहते हैं, लाल धब्बे पाए जाते हैं, ऐसा आप एक्सपेक्ट करके आप पिक कर सकते हैं मंगल पर। याद रखिएगा लाल चक्रवाती तूफान की बात करते हैं, ठीक है, कि जुपिटर जनरेट Stormy cyclone region in the atmosphere due to the its energy flow, तो वो हमारा किसमें होगा, जुपिटर या फिर बृहस्पति में होगा, ठीक है। यहाँ पर विशाल क्या पाए जाते हैं, लाल धब्बे वाला ग्रह भी पाए जाते हैं, ठीक है। क्या पाए जाते हैं, लाल धब्बे भी पाए जाते हैं। अब लाल धब्बे क्यों पाए जाते हैं, इनमें लाल धब्बे पाए जाने का, क्योंकि इनमें स्वयं की क्या होती है, रेडियो एनर्जी यहाँ पर ये क्रिएट करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, रेडियो एनर्जी भी क्रिएट करते हैं। तो इसलिए अगर लाल ग्रह आता है आपके पेपर में तो आप क्या बोलेंगे कि ये मंगल है, ठीक है। अगर लाल ग्रह की बात करी जाएगी तो वो आपका क्या हो जाएगा, मंगल हो जाएगा। पर लाल चक्रवाती तूफान और लाल धब्बे वाला ग्रह कौन सा हो जाएगा हमारा, जुपिटर या फिर बृहस्पति हो जाएगा। क्लियर हुआ। चलिए फिर नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट हमारा क्या आता है, शनि, ठीक है। शनि या फिर सैटर्न की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं तो ये आकार में दूसरा बड़ा ग्रह, ठीक है। आकार की बात करेंगे तो आकार में हमारा सबसे पहला या फिर सबसे बड़ा कौन सा था, बृहस्पति था, ठीक है। उसके बाद अगर हम दूसरा आकार में बात करते हैं तो वो हमारा क्या आ जाता है, शनि। अगर आकार की बात करें तो अगर हम आकार में देखते हैं तो बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण हमारा, और फिर हमारा फिफ्थ नंबर पे क्या होगा, हमारी पृथ्वी होगी। अगर आप पूछ सकते हैं पृथ्वी के बारे में कि अगर आकार की बात करें तो आकार में हमारे पृथ्वी का कौन सा नंबर आता है, तो आप बता सकते हैं पांचवा आता है, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण के बाद, ठीक है। तो शनि जो है वो हमारा कैसा दूसरा सबसे बड़ा हमारा क्या है, ग्रह है। It is the second largest planet हमारा in the term of size में, ठीक है। याद रखिएगा किसकी बात हो रही है यहाँ पर, साइज की बात हो रही है। और जुपिटर हमारा कैसा हो जाएगा, पहला हो जाएगा। यह सूर्य की परिक्रमा जो है करता है वो कितना, 29.5 वर्ष में पूरा करता है, ठीक है। कितना, 29.5 ईयर में पूरी करता है। क्यों? क्योंकि अब दूरी जो है हमारे ग्रहों की सूर्य से बढ़ने लगी है, वैसे वैसे यहाँ पर वर्ष भी बढ़ने लगे। अभी दिन से 88 दिन में सबसे पहले हमारा बुध कर रहा था 88 डेज में, अब यहाँ पर देखिए जैसे जैसे क्रम बढ़ने लगा है वैसे वैसे यहाँ पर वर्ष हो गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर 29.5 वर्ष में ये पूरी करता है। इट्स नोन, ठीक है, Saturn complete the orbit around the the sun in 29.5 year. इसके चारों तरफ पूर्ण विकसित वलय पाए जाते हैं, आप जैसा कि फिगर पे भी देख रहे होंगे, ठीक है। इनको वलय या फिर रिंग्स जो बोलते हैं, ठीक है। ये जो रिंग पाई जाती हैं ये किसमें, हमारी शनि में पाई जाती हैं, जो कि किनसे बन के बनी, जिनकी संख्या अगर पूछी जाए तो इनकी संख्या कितनी होती है, 7 होती है। और ये किससे मिलके बने होते हैं, ये भी हमारे छोटे-छोटे हिमकणों, धूल के कणों से मिलकर ये हमारे बने होते हैं, अगर वलय की बात करें या फिर रिंग्स की बात करें, ठीक है। तो इसके चारों तरफ पूर्ण विकसित वलय पाए जाते हैं जिनकी संख्या 7 होती है। और ये क्या होते हैं, छोटे-छोटे कणों या फिर टुकड़ों या फिर बर्फ के टुकड़ों से मिलकर यहाँ पर बने होते हैं। शनि, शनि को क्या कहते हैं, गैसों का गोला भी कहा जाता है, ठीक है। शनि को हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, गैसों का गोला भी बोलते हैं। गैसों का गोला क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो इसमें रिंग्स होती हैं, ठीक है, ये रिंग्स इनका क्रिएशन जो होता है उनमें विभिन्न तरीके की हमारे कंपोजिशन जो होता है उसमें गैसों का भी होता है, धूल भी होगी, ठीक है, हिमकण भी होंगे, गैसेस भी होंगे, ठीक है।
जिनकी वजह से ये क्या होता है, सूर्य की रोशनी में हमको चमकते हुए दिखाई देते हैं। तो शनि को क्या होता है, हम लोग बोलते हैं गैसों का गोला बोलते हैं। तो यहाँ पर याद रखिएगा इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आया है वो अभी तक का क्या है कि बृहस्पति के बाद दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है हमारा कौन सा, शनि हो जाएगा। परिक्रमा की बात करें तो उनतीस दशमलव पाँच हो जाएगा। फिर इसका नेक्स्ट पॉइंट जो इंपॉर्टेंट आता है, इसके चारों तरफ हमें क्या दिखते हैं, वलय या फिर रिंग दिखते हैं, जिनकी संख्या क्या है, सेवन है, ठीक है, जो कि छोटे छोटे कणों से मिलकर बनते हैं। शनि को क्या बोलते हैं, गैसों का गोला भी बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, गैसों का गोला भी बोलते हैं। फिर अगर शनि की बात करते हैं तो शनि के उपग्रहों की संख्या कितनी है, एट्टी थ्री है, ठीक है, सब क्या है, एट्टी थ्री है, जिसमें टाइटन सर्वाधिक बड़ा है, ठीक है, कौन सा, टाइटन। तो सबसे पहले क्वेश्चन यही बनता है कि टाइटन जो है उपग्रह है किसका, ठीक है। अगर क्वेश्चन सबसे पहला उपग्रह जो क्वेश्चन आपके शनि से रिलेटेड बनता है तो पहला क्वेश्चन यही आता है कि टाइटन जो किसका उपग्रह है, तो आप तुरंत बताएंगे किसका है हमारा टाइटन, हमारे शनि का है। अगर हम इसकी बात कर लेते हैं उपग्रहों की, तो हमने आपको बताया था कि जो डिमोस है जो कि मंगल का सबसे आ, मंगल का वो हमारा क्या है उपग्रह है, वो क्या है, सौर मंडल का सबसे छोटा हमारा उपग्रह है, ठीक है। तो फोबोस और डिमोस जो थे वो किसके थे, मंगल के थे, और जिसमें हमने आपको बताया था कि सबसे छोटा जो है वो हमारा क्या हो जाएगा, डिमोस हो जाएगा। फिर हमने गैनीमीड की बात करी थी, तो गैनीमीड जो था वो हमारा किसका था, बृहस्पति का था, जो कि सौर मंडल का सबसे बड़ा हमारा क्या था, उपग्रह था या फिर मून था। फिर अगर टाइटन की बात करते हैं तो टाइटन जो है वो हमारा किसका हो जाएगा, शनि का हो जाएगा। तो तीन क्वेश्चन यहाँ पर आ रहे हैं, सबसे छोटा उपग्रह तो आप बताएंगे हमारा डिमोस जो कि किसका है, मंगल का। सबसे बड़ा उपग्रह, ठीक है, जो कि हमारा बृहस्पति का है, गैनीमीड, ठीक है। फिर हमारा टाइटन एक क्वेश्चन निकल के आता है, वो आप बताएंगे किसका है, शनि का है, यानी कि सैटर्न का है। शनि को हम लोग क्या हो सक देख सकते हैं, नग्न आंखों से भी देख सकते हैं। Saturn is the planet that can be observed with the naked eyes. यहाँ पर हम लोग इनको क्या कर सकते हैं, खुली आंखों से भी यहाँ पर हम लोग शनि उपग्रह को हम लोग यहाँ पर, उपग्रह नहीं ग्रह को हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं। इसके वायुमंडल में बृहस्पति की तरह, ठीक है, same to same hydrogen, helium, methane और अन्य गैसेस हमारी पाई जाती है। अगर अक्रिय गैसों की बात करते हैं, ठीक है, अक्रिय गैसों की बात करते हैं यानी कि हमारा इनरेस्ट गैसेस की बात करते हैं, तो हमने आपको बताया था वो किसमें, मंगल ग्रह में यहाँ पर पाई जाती है, ठीक है। तो ये देख लीजिएगा कि इसके वायुमंडल में बृहस्पति की तरह हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, ये पॉइंट भी हमने आपको बृहस्पति में पढ़ाया था, ठीक है, क्लियर हुआ। फिर हम नेक्स्ट बात करते हैं तो हमारा क्या यूरेनस आ जाता है। तो ये क्या होता है, अब यूरेनस नेपच्यून जो है हमारे आखिरी जो दो ग्रह बचते हैं ये सौर मंडल के सातवें और आकार में कैसा होगा, तृतीय होगा, क्योंकि आकार में सबसे बड़ा बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, वरुण और फिर हमारा क्या, हमारी पृथ्वी आ जाती है, ठीक है। तो सातवां सौर मंडल का सातवां और आकार में हमारा कैसा होगा, तीसरा होगा। इसके चारों ओर भी वलय पाई जाती हैं जिनकी संख्या कितनी है, पांच। इनको क्या बोलते हैं, अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा और हमारा एप्सिलॉन बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं। यहाँ पर इनके चारों तरफ भी हमारी क्या पाई जाती है, वलय पाई जाती है एज इट इज हमारे जैसे शनि में या फिर सैटर्न में पाई जाती है, ठीक है। इनके वलयों की संख्या कितनी है? पांच है, जो कि शनि में कितनी थी? सात थी, ठीक है। शनि में सात थी और यहाँ पर कितनी है हमारी? पांच है, जिनको हम लोगों ने नाम भी दिया है अल्फा, बीटा, गामा, डेल्टा और हमारा क्या एलिप्सिलॉन यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछ सकते हैं क्वेश्चन में कि अल्फा, बीटा, गामा जो भी वलय पाए जाते हैं, यानी कि जो रिंग्स पाई जाती हैं वो किस हमारे सेट किस ग्रह की या फिर प्लेनेट की है, तो आप बता सकेंगे यूरेनस या फिर हमारे किसकी है, अरुण की है, ठीक है। सूर्य की परिक्रमा परिक्रमा करते हुए क्या होता है, एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की ओर करता है, ठीक है। ये कैसे करता है, एक हमारे एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की ओर करता है, ठीक है। और यही हमने आपको दो ही ग्रह ऐसे बताए थे, यानी कि हमारा शुक्र बताया था और अरुण बताया था कि जो ही हमारी उल्टी परिक्रमा करते हैं, यानी कि ये पूरब से पश्चिम की ओर क्या करते हैं, हमारे घूर्णन करते हैं, सूर्य का उल्टा चक्कर लगाते हैं। वही हमारे सारे ग्रह जो हैं वो कैसे मूव करते हैं, पश्चिम टू पूरब मूव करते हैं, ठीक है। इस वजह से इसको क्या बोलते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट लेटा हुआ ग्रह बोलते हैं। याद रखिएगा आपके पेपर में आ सकता है कि लेटा हुआ ग्रह, ठीक है, किसको बोलते हैं, तो आप तुरंत बताएंगे यूरेनस या फिर नेपच्यून को बोलते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट हमारा ये भी बनता है, ठीक है। Titania is the largest moon, ठीक है, ये आपको दिख नहीं रहा होगा, अगर हम बात करते हैं तो ये क्या होगा, टाइटेनिया जो है इसका सबसे लार्जेस्ट या फिर सबसे क्या सा मून है, सबसे बड़ा मून यहाँ पर हो जाएगा, कौन सा, टाइटेनिया की अगर हम लोग यहाँ पर बात करते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ। तो यहाँ अरुण की बात करें तो आकार क्रम में सातवां, आकार में तीसरा, ठीक है। इसमें पांच वलय होते हैं जिनको अल्फा, बीटा, गामा और इलेप्सिलॉन कहते हैं। सूर्य की परिक्रमा ये एक ध्रुव से दूसरे ध्रुव की ओर करता है, ठीक है। इसको लेटा हुआ उपग्रह भी कहते हैं। क्या बोलते हैं हम लोग, लेटा हुआ उपग्रह। Titania its largest moon, Titania जो है इसका सबसे बड़ा क्या है, हमारा उपग्रह हो जाएगा, ठीक है। फिर हम बात करते हैं अगर यहाँ पर, फिर हमारा अरुण के बाद क्या आता है यहाँ पर, हमारा वरुण, यानी कि सबसे आखिरी प्लेनेट जो हमारे Solar System का है नेपच्यून। इसकी खोज किसने करी थी, जॉन हमारे गॉले ने की थी, एटीन एटीन फोर्टी सिक्स में करी थी, ठीक है। कब करी थी, एटीन फोर्टी सिक्स में करी थी। सौर मंडल का सबसे आखिरी ग्रह, क्रम में भी आपको पता है, ठीक है, कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, फिर हमारा क्या हो जाता है, बृहस्पति, शनि, अरुण और यहाँ पर क्या हो जाएगा, वरुण हो जाएगा। इसका वायुमंडल कैसा है, अति सघन है, ये हल्का हरा दिखाई पड़ता है। याद रखिएगा, अगर लेटा हुआ ग्रह पूछा जाएगा तो लेटा हुआ ग्रह हमारा कौन सा हो जाएगा, अरुण हो जाएगा, ठीक है। अगर हल्का हरा ग्रह पूछा जाएगा तो हमारा कौन सा हो जाएगा, हमारा वरुण यह हो जाएगा। तो दो क्वेश्चन यहाँ पर याद रखिएगा, लेटा हुआ ग्रह और हल्का हरा, ठीक है। तो लेटा हुआ हमारा कौन सा हो जाएगा, अरुण हो जाएगा, और वरुण कैसा होगा, हल्का हरा दिखाई देगा। इसके प्रमुख उपग्रह कौन सा है, टाइट्रोन और हमारा क्या है, मैरिट है, ठीक है। कौन सा हो जाएगा, अगर इसके उपग्रह या फिर सैटेलाइट की बात करेंगे तो हमारा टाइट्रोन और कौन सा हो जाएगा, मैरिट यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपके सौर मंडल था।
अभी हमने आने वाली क्लासों में यहाँ पर यूनिवर्स से लेकर Solar System तक की यहाँ पर जो भी हमारे मेन टॉपिक थे उन पर बात करी। तो अगर कल की क्लास की बात करते हैं तो कल की क्लास में हमने जो कुछ बचे हुए प्लैनेट से आन, मतलब पिछली दो क्लासें थी उसमें हमने यूनिवर्स या फिर सोलर यूनिवर्स के बाद Solar System को स्टार्ट कर दिया था और Solar System में हमने क्या सारे प्लैनेट्स या फिर जो हमारा मेन Solar System का पार्ट था सूर्य, उसके बारे में एक एक यहाँ पर पढ़ा था। तो चलिए एक बार हम लोग जल्दी से रिवीजन करते हैं कि जो हमने कल प्लैनेट्स पढ़े थे या फिर जो आज हमारा फिलहाल जो आज का टॉपिक होने वाला है ये Solar System से हमारा लास्ट टॉपिक होगा, ठीक है। जो कुछ बचे हुए हमारे Solar System से रिलेटेड कुछ पॉइंट थे वो यहाँ पर हम लोग इन पे आज की क्लास में बात करेंगे। तो एक बार कल और परसों की जो कि हमारी Solar System से रिलेटेड पूरे ही टॉपिक थे या फिर प्लेनेट की बात कर रहे थे तो उन पर हम लोग बात करते हैं। तो स्क्रीन पे आप लोग देख रहे होंगे पूरा ही Solar System जो हमारा किससे स्टार्ट होता है, सूरज या फिर अगर हम बात करें तो सन से स्टार्ट होता है, ठीक है। सन हमारा हो जाएगा, ठीक है। सन के बाद हमारा मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स और फिर क्या जुपिटर, सैटर्न और हमारा यूरेनस और कौन सा नेपच्यून यहाँ पर हो जाएगा। अगर हिंदी में बात करते हैं तो सूर्य, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि और अरुण और वरुण, ये हमारा क्रम था। तो हमने सबसे पहले आपको बताया था कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पर सबसे पहले जो आपको याद करना है वो क्या याद करना है, क्रम याद करना है Solar System में। अगर हम बात करते हैं कि Solar System हमारा क्या होता है तो एक बार डेफिनेशन हम फिर से आपको बता देते हैं कि सूरज की ओर दीर्घवृत्ताकार में चक्कर लगाते हुए जो हमारे आठों ग्रह हैं उनको ही संयुक्त रूप से और धूमकेतु, उल्का पिंड और हमारे कॉमेट जो भी होते हैं, एस्टेरॉइड्स जो होते हैं, इनसे सबको संयुक्त रूप से जो हमारे सूरज का चक्कर लगा रहे होते हैं उनको संयुक्त रूप से हम लोग क्या बोलते हैं, Solar System या फिर यूनिवर्स Solar System या फिर सौर मंडल कहते रही थी। अगर हम सारे ही प्लैनेट्स की बात कर ले तो सबसे छोटा हमारा क्रम में आप देख भी रहे होंगे सबसे छोटा कौन सा होता है, मरकरी या फिर हम किसको क्या कहेंगे, बुध ग्रह बोलेंगे, ठीक है। कौन सा ग्रह बोलेंगे, बुध ग्रह बोलेंगे, ठीक है। बुध क्या होगा, सबसे छोटा, ठीक है। याद रखिएगा क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्या सबसे छोटा प्लेनेट हमारा कौन सा है तो आप बता देंगे हमारा कौन सा होगा, बुध होगा, ठीक है। बुध हमारा क्या करता है, 88 डेज में हमारा क्या करता है, चक्कर लगाता है, किसका, सूरज का। यहाँ पर चक्कर लगाने की अगर यहाँ पर हम लोग बात करते हैं। उसके बाद इसके ही जो पॉइंट है इसका एक पॉइंट और बनता है कि जो हमारा बुध होता है उसके हमें उपग्रह या फिर सैटेलाइट देखने को नहीं मिलते, ठीक है। बुध और शुक्र दो ऐसे प्लेनेट है जिनके सैटेलाइट या फिर जिनको हम मून कहेंगे नेचुरल, उसमें वो हमें यहाँ पर देखने को नहीं मिलते, वो हमारे कौन से हो जाएंगे। तो यहाँ पर अगर हमने क्रम की बात करी थी तो बुध शुक्र हो गया, फिर हमारा पृथ्वी के बारे में हमने बात कर ली थी, कल हमने बात करी थी मार्स यानी कि मंगल से स्टार्ट किया था, ठीक है। मंगल के बाद हमने जुपिटर, जुपिटर की अगर हम लोग बात करें तो ये क्या है, हमारा सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है। कैसा ग्रह है, सबसे बड़ा ग्रह है पूरे सौर मंडल का। अगर हम इसकी बात करते हैं तो ये क्या होते हैं, ये सारे ही प्लेनेट, ठीक है, बृहस्पति से लेके हमारे वरुण तक के जितने भी प्लेनेट होते हैं ये कैसे प्लेनेट कहलाते हैं, बाह्य प्लेनेट कहलाते हैं, ठीक है। क्यों बाह्य ग्रह क्यों कहलाते हैं, क्योंकि ये क्या होते हैं, हल्के मटेरियल से बने होने के कारण इनको गैसियस या फिर हम लोग क्या बोलते हैं, बाह्य ग्रह बोलते हैं, ठीक है। हैवी मेटल के बनने के कारण अगर इनका क्या होगा कि भारी पदार्थों के बनने के कारण हम बुध और शुक्र, पृथ्वी और मंगल को क्या बोलते हैं, आंतरिक ग्रह बोलते हैं, ठीक है। कौन सा ग्रह बोलते हैं, याद रखिएगा, आंतरिक ग्रह हम लोग यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारे Solar System के हमने पूरे एक एक ग्रह की बात कर ली थी। अगर उपग्रह की बात करी जाए तो किनके पास नहीं है, मरकरी और वीनस के पास यहाँ पर हमारे क्या नहीं है, सैटेलाइट नहीं है, ठीक है। अगर सबसे बड़े ग्रह की बात करी जाए या फिर गैसियस, बाह्य ग्रह के साथ साथ इनको हम लोग क्या बोलते हैं, गैसियस प्लैनेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, बाह्य ग्रह हो जाएंगे। तो कल हमने सारे एक एक ग्रह आपको यहाँ पर बता दिए थे, कुछ स्पेसिफिक सारे ही प्लेनेट की यहाँ पर बात कर ली थी। अब अगर आज के टॉपिक की हम लोग बात करते हैं कि आज का अगर हमारा प्लान पहला टॉपिक क्या है, तो वो कुछ बचे हुए Solar System में से कुछ पॉइंट्स थे, कुछ छोटे छोटे से डेफिनेशंस थी जो कि आपके लिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि अब आप लोगों को Solar System और प्लेनेट जिसने भी ना देखा हो एक बार देख लीजिएगा, सारे ही फैक्चुअल पॉइंट यहाँ पर आपकी पीपीटी में दिए हुए हैं, आप उनका स्क्रीनशॉट लेके अपना क्या कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं, ठीक है। और जितना भी आपकी पीपीटी में याद रखिएगा, जितने भी चीजें आपकी पीपीटी में लिखी है वो सारे ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है, रिपीटेड है क्वेश्चंस में, इस वजह से इस पीपीटी में आप लोगों को जरूर अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट लेके रखना है, ठीक है। तो सारे ही प्लेनेट होने के बाद अगर हम बात करते हैं कि हमारे कुछ जो पॉइंट बच रहे थे, छोटी छोटी चीजें जो हमारे Solar System से रिलेटेड थी, उन पे बात हम लोग यहाँ पर करते हैं। तो पहला हमारा क्या आ रहा है, उपग्रह आ रहा है, ठीक है। उपग्रह सैटेलाइट या फिर इसको हम लोग क्या बोलते हैं, मून भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, मून बोलते हैं। अब मून क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो नेचुरल अगर हम सैटेलाइट की बात करेंगे तो हमारे मून बोले जाएंगे, आर्टिफिशियल सैटेलाइट की बात करी जाएगी तो हम लोग क्या बोलेंगे, उसको सैटेलाइट बोलेंगे। हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, उपग्रह बोलेंगे। अब अगर सैटेलाइट की बात करी जाए कि सैटेलाइट क्या है, तो सैटेलाइट क्या है, सबसे पहले इस चीज को समझिएगा कि जो हमारे ग्रहों के चक्कर लगाते हैं, जैसे हमारे ग्रह हैं जो, वो किसका चक्कर लगाते हैं, सूरज का चक्कर लगाते हैं। और जो हमारे प्लेनेट या फिर हमारे ग्रहों का चक्कर लगाएंगे उनको हम लोग क्या बोलेंगे, उपग्रह बोलेंगे, ठीक है। ये हमारे प्लेनेट के चक्कर लगाने के साथ साथ ये क्या करते हैं, सूरज का भी चक्कर यहाँ पर लगाते हैं, ठीक है। तो इस चीज को याद रखिएगा, इनमें भी स्वयं का प्रकाश नहीं होता है, इनको भी जैसे प्लैनेट्स को हमारे नाभिकीय संलयन या फिर सूरज की रोशनी से इनमें जो ऊर्जा का स्रोत होता है वो होता है, उसी तरीके से हमारे उपग्रह में भी क्या होता है, हमारे सूरज की रोशनी से ही उनको रोशनी का स्रोत मानते हैं हम लोग, या फिर उनसे रोशनी मिलती है, ठीक है। तो ये वे आकाशीय पिंड है, यहाँ पर वही चीज लिखा है जो क्या करते हैं, ग्रहों की परिक्रमा करते हैं। याद रखिएगा क्या करते हैं, ग्रहों की परिक्रमा। और ग्रह किसकी परिक्रमा करते हैं, सूर्य की परिक्रमा करते हैं। तो ये वे आकाशीय पिंड हैं जो अपने ग्रहों की तो परिक्रमा करते हैं, साथ ही साथ किसकी परिक्रमा करते हैं, सूरज की भी परिक्रमा करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे जो ग्रह हैं वो भी सब लोग क्या करते हैं, इसमें परिक्रमा करते हैं, ठीक है।
ठीक है, चलिए अंबुज तिवारी जी यहाँ पर जुड़ चुके हैं। अंबुज जी आप क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। अच्छा, जितने लोग भी जुड़ते जाएंगे वो एक बार क्लास को लाइक और शेयर करते जाइएगा, ठीक है। और यहाँ पर आ, सेक्शन को आगे सब में शेयर करते जाइएगा, ठीक है। तो सभी लोग देखिएगा अच्छे से। तो अगर हम बात कर रहे थे सैटेलाइट की, तो सैटेलाइट हमारे क्या है कि जिस तरीके से हमसे देखा कि हमारे प्लैनेट्स या फिर हमारे जो ग्रह है वो सूरज का चक्कर लगा रहे थे, उसी तरीके से उपग्रह हमारे किनका ग्रहों का चक्कर लगाने के साथ साथ सूरज का भी चक्कर लगाते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, ये ग्रहों की भांति इनकी भी अपनी चमक नहीं होती, ये भी हमने आपको बताया। अतः इनको भी ग्रहों की तरह किससे सूरज प्राप्त, किससे रोशनी प्राप्त होती है, तो याद रखिएगा सूरज से इनको भी रोशनी साथ ही साथ प्राप्त होती है, जिस तरीके से ग्रहों को प्राप्त होती है। क्यों? क्योंकि इन सारों में ही क्या होता है, नाभिकीय संलयन की क्रिया नहीं होती है, ठीक है। इस वजह से इनकी हम अब आप देख सकते हैं जैसे कि हमारी पृथ्वी है, ठीक है, तो पृथ्वी में भी ऊर्जा का और अगर प्रकाश का स्रोत हम देखते हैं तो क्या होता है, हमारा सूर्य होता है। उसी तरीके से याद रखिएगा यहाँ पर भी हमारे जो उपग्रह होते हैं उनकी भी चमक नहीं होती, ये भी सूर्य के प्रकाश से ही प्रकाशित होते हैं। ग्रहों के समान उपग्रहों का जो भ्रमण होता है वो भी क्या होता है, हमारा परवलयकार यहाँ पर यानी कि पैराबोलिक तरीके से होता है। पैराबोलिक क्या होता है, ना ही पूरी तरीके से हम इसको दीर्घ वृत्ताकार भी बोल सकते हैं, ठीक है। दीर्घ वृत्ताकार किस तरीके से बोल सकते हैं कि हाँ ये अगर आपका सन है, ठीक है, तो जो हमारा ग्रह है वो किस तरीके से कुछ इस तरीके से चक्कर लगाते हैं, ठीक है, कुछ इस तरीके से चक्कर लगाते हैं। तो ये आप देख रहे होंगे कि ये हमारा प्योर तरीके से क्या है, हमारा राउंड शेप में नहीं है, ठीक है। तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हम परवलयाकार या फिर पैराबोलिक बोलते हैं। तो इनको हम लोग क्या बोलेंगे, दीर्घ वृत्ताकार में ये चक्कर लगाते हैं, ठीक है। फिर अगर हम बात कर लेते हैं तो हमने आपको ये भी बताया था कि बुध और शुक्र का ये पॉइंट भी हमने आपको कल बताया था कि there are no satellite for Mercury और वीनस। अभी भी हमने सबसे पहले बताया था आप लोगों को कि यहाँ पर हमारा मरकरी और वीनस जो है वो कैसा कैसा ग्रह है जिनका कोई भी यहाँ पर मून नहीं है, ठीक है। क्या नहीं है, मून नहीं है। तो इस चीज को भी आप याद रखिएगा, ठीक है। तो और सबसे ज्यादा अगर बुध और शुक्र का कोई उपग्रह नहीं है, सबसे अधिक उपग्रह किसके हैं, बृहस्पति के या फिर जुपिटर की बात करें तो हमने आपको कल भी बताया था कि ये 92 इनकी मून की जो संख्या है वो कितनी हो गई है, 92 हो चुकी है अभी फिलहाल में। और जो सबसे बड़ा अगर हम बात करते हैं तो हमारा जो आ, बृहस्पति है, बृहस्पति का अगर हमने आपको बताया था कल कि बृहस्पति का कौन सा उपग्रह था, गैनीमीड, ठीक है, कौन सा, अगर हम बात करें तो गैनीमीड जो था वो कौन सा था, सबसे बड़ा उपग्रह था। और गैनीमीड उपग्रह जो है वो हमारे सौर मंडल का भी सबसे बड़ा उपग्रह साथ ही साथ होता है, ठीक है। इसीलिए हम अगर बात करें तो लघु सौर मंडल भी किसको कहते हैं, बृहस्पति को कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें उपग्रहों की जो संख्या है वो कितनी है, 92 है। और जो सबसे बड़ा उपग्रह है इसका, या फिर मून, या फिर मून की बात करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये नेचुरल सैटेलाइट है, तो वो क्या होगा, हमारा गैनीमीड होगा। हमने आप लोगों को बताया था जैसे मंगल या फिर मार्स का हमने क्या बताया था आपको, फीमोस और डीमोस था, ठीक है, जिसमें डीमोस जो था वो सारे ही सौरमंडल का कैसा था, सबसे छोटा उपग्रह था, ठीक है, कैसा था, सबसे छोटा उपग्रह था। क्लियर हुआ? तो अब आप लोगों को उपग्रह के ये सारे ही पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। फिर अगर हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं तो सबसे पहले अब हमारा जो आ रहा है वो क्या है, प्लूटो आ रहा है, ठीक है। प्लूटो बात करते हैं कि प्लूटो क्या था, ठीक है, प्लूटो क्या था कि यम या कुबेर ने इसकी खोज की थी। कब की थी? प्लूटो यानी कि 1930 में की थी। किसने की थी? हमारा याद रखिएगा क्लाइड टॉम्बेल ने यहाँ पर इनकी खोज करी थी। अगर हम प्लूटो की बात करते हैं, ठीक है, तो प्लूटो की अगर खोज की बात करेंगे तो क्लाइड टॉम्बेल जो थे इन्होंने क्या करी थी, प्लूटो की खोज की गई थी। इसे सौर मंडल का नौवां और सबसे छोटा ग्रह माना गया था, ठीक है, याद रखिएगा माना गया था, अभी हाल फिलहाल में इसको नहीं माना गया, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर क्या कह रहा है कि सबसे पहले जब क्लाइमेट टैम्बलेन ने इनकी खोज की थी हमारे प्लूटो की, तो ये सौर मंडल का क्या बन गया था, नौवां ग्रह बन गया था। आपको पता है कि टोटल मिला के हमारे सूर्य के साथ आठ ग्रह हो रहे थे, ठीक है, तो इसको क्या माना गया, नौवां ग्रह, नाइन्थ नंबर का माना गया। पर ऐसा क्या हुआ, अगस्त दो अगस्त चौबीस अगस्त 2006 में जो चेक गणराज्य था उसकी एक इंटरनेशनल यहाँ पर क्या हुई, यूनियन, यानी कि आप इसको बोल सकते हैं इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन, यानी कि ए आई यू में जहाँ पर एक बैठक हुई, जब उसमें वहां पर क्या किया गया इस सम्मेलन में कि ग्रहों का दर्जा प्लूटो से छीन लिया गया। कब? 2006 में। क्यों छीन लिया गया 2006 में? आप लोगों को ये भी पता है कि 2006 में जब इसमें डिस्कशन हुआ अपनी किस सम्मेलन में, अगर हम सम्मेलन की बात करते हैं तो इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमी यूनियन यानी ए आई यू में अगर सम्मेलन की बात करते हैं तो इसमें कहा गया कि जो सूर्य ये क्या कर रहा था, जो प्लूटो था वो बेसिकली वरुण की जो कक्षा थी, ठीक है, उसको काट रहा था। तो ये हमारे किसमें उपग्रह की श्रेणी में आ रहा था, ना कि ग्रहों की श्रेणी में आ रहा था। इसको भी हम लोग यहाँ पर आगे देखते हैं, ठीक है। तो ये लिखा था कि इसके अनुसार ये एक ऐसा, रुकिए बताते हैं, ठीक है। इसके अनुसार क्या था, ये एक ऐसा ठोस पिंड था जो अपने गुरुत्व के लायक विशाल और गोलाकार हो और क्या हो, सूर्य का चक्कर काटता हो, तो उसे क्या होंगे, हम लोग ग्रहों का दर्जा देंगे। साथ ही इसकी कक्षा किसी पड़ोसी ग्रह के रास्ते में नहीं होनी चाहिए। अब ये क्या था, ये आप फिगर में देख रहे होंगे कि ये जो था इसकी जो कक्षा थी, ठीक है, हमने आपको बताया था कि दीर्घवृत्ताकार चक्कर जो लगाता है उसके चक्कर में क्या हो रहा था, ये वरुण की कक्षा को काटते हुए यहाँ पर अपनी जो परिक्रमा कर रहा था सूरज की, वो पूरा कर रहा था। तो ये क्या था, ये एक ग्रह की यहाँ पर खासियत बेसिकली नहीं थी, ठीक है। क्या थी, ये पड़ोसी ग्रह के रास्ते में नहीं होनी चाहिए। तो ये क्या हो रहा था, ये हमारे प्लैनेट्स के दर्जे से बाहर चला गया प्लूटो। क्यों, इसके क्या क्या कारण रहे, एक तो ये पड़ोसी ग्रह वरुण की कक्षा को काट रहा था, ठीक है। दूसरा अगर पूछा जाए तो क्या होगा, ये ऐसा पिंड था जो अपना गुरुत्व करने के लायक विशाल हो और गोलाकार हो और सूर्य के चक्कर काटता हो, ठीक है, सूर्य के चक्कर यहाँ पर वो काट रहा हो, तब उसको हम लोग क्या बोलेंगे, ग्रह का दर्जा देंगे। साथ ही साथ क्या होना चाहिए कि वो अपनी कक्षा में दीर्घवृत्ताकार में सूरज का चक्कर लगाए, ना कि किसी और की कक्षा में। तो प्लूटो क्या कर रहा था, प्लूटो वरुण की कक्षा को बराबर यहाँ से काट रहा था, इसलिए दो छह में चेक गणराज्य में जो हमारी ए आई यू की जो बैठक हुई उसमें क्या किया गया, इसको हटा दिया गया, ठीक है। क्लियर हुआ? तो अब आप समझ गए होंगे, यहाँ पर हम देख रहे होंगे कि यहाँ जो चक्कर लगा रहा था ये किसकी, वरुण की कक्षा को यहाँ पर काटते हुए चल रहा था, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे कि 2006 में जो है प्लूटो को हटा दिया गया और फिर हमारे कौन से ग्रह बाकी रहे, बाकी पूरे ग्रह हमारे जो आठों ग्रह हैं वो अभी भी हमारे सौरमंडल का हिस्सा है प्लूटो को हटा के। जब प्लूटो को जोड़ा गया था तो दो हज़ार हमारे छः में दो हज़ार छह तक हमारे कितने नौ ग्रह, पूरे नौ ग्रह थे। अभी अगर हम ग्रहों की बात करें तो अभी हाल फिलहाल में हमारी ग्रहों की जो संख्या है वो कितनी है, आठ हो जाती है यहाँ पर, ठीक है। फिर यहाँ पर क्या आता है, अगर हम फिर हम बात करते हैं तो ये हमारे क्या हो जाएंगे, मेट्रॉइड्स आ जाएंगे और क्या आ जाएंगे, उल्कास में या फिर मेट्रॉइड्स हो जाएंगे, जिसको हम उल्कास या फिर उल्का पिंड के नाम से जानते हैं, ठीक है। अगर हम उल्का पिंड की बात करते हैं तो आप फिगर में देख रहे होंगे कि उल्का पिंड यहाँ पर क्या है, पर अगर इसके हम अगर हम इसमें बात करते हैं सबसे पहले पॉइंट की, तो अगर हम पॉइंट में बात करते हैं तो ये अंतरिक्ष में तीव्र गति से घूमते हुए अत्यंत सूक्ष्म ब्रह्मांडीय कण है, ठीक है। कैसे है, सूक्ष्म ब्रह्मांडीय कण है। तो यहाँ पर आपके मन में सबसे पहला जो क्वेश्चन आ रहा होगा कि आपने पढ़ा कि चाहे हमारा प्लैनेट्स हो या फिर उल्का पिंड हो या फिर सैटेलाइट हो, ये सारे ही जो बनते हैं ये बेसिकली किससे बनते हैं, तो अगर इनके बनने की बात करी जाएगी तो ये सारे ही कैसे होंगे, धूप या फिर धूल के कणों से बनेंगे या फिर हिमकणों से बनेंगे या फिर गैसियस से बनेंगे। तो ये आपने बहुत अच्छे से देखा। तो ये अंतरिक्ष में तीव्र गति से घूमते हुए अत्यंत सूक्ष्म कण है। सबसे पहले तो इस चीज का याद रखिएगा, उल्का पिंड की यहाँ पर बात हो रही है, कैसे कण है, सूक्ष्म कण है। ये प्लैनेट्स की तरह नहीं है कि ये प्लैनेट्स की तरह एक आ, बड़े ग्रह हो, ठीक है, इसलिए ये कैसे हैं, सूक्ष्म। और ये किससे बने हैं, धूल गैस से निर्मित ये पिंड है। जब वायुमंडल में प्रवेश करते हैं तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण क्या होता है, तेजी से ओर आते हैं और वायुमंडलीय घर्षण के कारण क्या करने लगते हैं, चमकते हैं, ठीक है, क्या करते हैं, चमकते हैं। तो अगर उल्का पिंड की हम लोग बात करते हैं तो उल्का पिंड जब क्या होता है, जब हमारे पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण में आता है तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण में वायुमंडल में जैसे ही हमारे पहुंचता है तो क्या करता है, एक घर्षण के कारण, ठीक है, चमकदार यहाँ पर हमको दिखता हुआ, चमकदार क्यों होता है, क्योंकि जैसे ही ये किसमें हमारे पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करते ही इसमें क्या होता है, चमक हमको देखने को मिलती है, ठीक है। तो पृथ्वी में आते ही ये चमकदार दिखता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, टूटता हुआ तारा कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं English में अगर हम बात करी जाएगी तो क्या बोलेंगे, शूटिंग स्टार यहाँ पर हम इसको बोलेंगे, ठीक है। तो शूटिंग स्टार ये क्या होते हैं, ये धूप और धूल के कण होते हैं बेसिकली, ठीक है। इनका निर्माण किससे होता है, ये हमारे अंतरिक्ष में पाए जाने वाले या फिर हमारे यूनिवर्स में पाए जाने वाले धूल और धूप धूल और हमारे किससे छोटे छोटे गैसियस कणों से मिलकर बने हुए पिंड होते हैं, जो जैसे ही पृथ्वी के वायु मतलब हमारे वायुमंडल में जैसे ही प्रवेश करते हैं उनके गुरुत्वाकर्षण के कारण इनमें क्या होती है, एक चमक उत्पन्न होती है। और जो चमक जब उत्पन्न होती है गुरुत्वाकर्षण के कारण तो ये क्या करते हैं, हमें चमकदार या फिर टूटता हुआ तारे के रूप में दिखाई पड़ते हैं, ठीक है। तो वो क्या हमारे होते हैं, उल्का पिंड होते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, उल्का पिंड होते हैं, या फिर इसको हम लोग क्या बोलेंगे, शूटिंग स्टार के नाम से भी यहाँ पर हम लोग जानेंगे, ठीक है। क्लियर हुआ? तो उल्का पिंड आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि उल्का पिंड बेसिकली हम किसको कहते हैं। और ये पृथ्वी पर पहुंचते ही पूर्व ही जल के क्या हो जाते हैं, जब कभी कभी क्या होता है कि जब जैसे ही कुछ होते हैं वो क्या होते हैं, वो राख हो जाते हैं जैसे ही वो पृथ्वी के करीब पहुंचते हैं। पर कुछ ऐसे होते हैं जो पृथ्वी के समीप आने पर क्या होते हैं, जल के राख नहीं होते। तो जो पृथ्वी के हमारे पहुंचने से पूर्व ही जल जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, यहाँ पर उल्कास बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, उल्कास। हाउएवर सम हमारे क्या होते हैं, particles do not completely burn up due to the atmospheric friction, fall into the earth surface as rocks and they are called the meteoroids यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पर, हमारे मेटेरॉइड्स में हो जाएंगे। फिर परंतु कुछ वायुमंडलीय घर्षण के कारण पूर्णतः जल नहीं पाते हैं, ठीक है। क्या होते हैं, जल नहीं पाते हैं और चट्टानों पे आकर पृथ्वी जिनमें उल्का पिंड कहा जाता है, जो जल नहीं, जो जल जाते हैं जैसे ही वायुमंडल के करीब आएंगे और जो जिनमें आग लग के या फिर जो खत्म हो जाएंगे वो क्या कहलाएंगे, उल्कास में कहलाएंगे, ठीक है। और जो हमारे जल के या फिर जल के खत्म नहीं होते वो चमकदार तरीके से पृथ्वी के वायुमंडल में, जैसे कि आप देख रहे हैं कुछ इस तरीके से हमको दिखाई देते हैं जैसे ही ये वायुमंडल में प्रवेश करते हैं, ठीक है। तो कुछ हमें ऐसे चमकतेदार तरीके से दिखते हैं, इनको हम लोग क्या बोलते हैं, शूटिंग स्टार, या फिर यहाँ पर क्या बोलेंगे हम लोग, टूटता हुआ तारा बोलते हैं। इन्हीं को ही हम लोग क्या बोलते हैं, उल्का पिंड बोल देते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, उल्का पिंड बोल देते हैं। जैसे महाराष्ट्र की लोनार झील है, उसका अगर हम लोग निर्माण यहाँ पर बताएंगे तो किससे होगा, उल्का पिंड से ही क्या हुआ था, हमारे गिरने से यहाँ पर हुआ था, ठीक है। क्लियर हुआ? तो अब आप लोगों को उल्का पिंड समझ में आ गया होगा कि अगर उल्का पिंड की बात करी जाएगी तो हमारा जो उल्का पिंड है वो किससे निर्मित है, ठीक है, वो कैसे पृथ्वी के समीप आते हैं। तो हमें टूटते हुए तारे की उनका कारण क्या है कि ये हमारे जैसे ही पृथ्वी के वायुमंडल, इस पॉइंट को आप लोग याद रखिएगा, पृथ्वी के वायुमंडल में आते ही क्या होते हैं, वो चमकने लगते हैं, ठीक है। चलिए क्लियर हुआ। फिर अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं तो हमारे यहाँ पर दो चीजें क्लियर हो गई। उसके बाद हमारा क्या आता है, पुच्छल तारे या फिर धूमकेतु, ठीक है, पुच्छल तारे या फिर धूमकेतु जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, कॉमेट्स बोलते हैं। अब अगर इनकी बात करी जाए तो हमने जैसे आपको बताया कि अगर हम क्षुद्र उसकी बात करते हैं, उल्का पिंड की बात कर रहे थे, वो भी कैसे हमारे बने थे, धूल से बने थे, ठीक है। तो ये सारे ही आकाशीय पिंड आप याद रखिएगा धूल के कण से ही बनेंगे। सबसे पहला पॉइंट तो इनका ये हो जाएगा। बर्फ और हिमानी गैसों के पिंड है, ये कैसे हैं, हिमानी गैसों के, याद रखिएगा इनमें जो कुछ पॉइंट होता है वो कैसा, हमारा हिमानीय गैसों का भी होता है। ये सूर्य से दूर ठंडे व अंधेरे क्षेत्र में रहते हैं। कैसे रहते हैं, सूर्य से दूर व ठंडे अंधेरे क्षेत्र में रहते हैं। तो दीज आर द हमारे satellite body made up the dust, ice and the frozen gases, याद रखिएगा that reside in the cold and the dark रीजन फ्रॉम द सन यहाँ पर। परंतु क्या होता है, ये जब अपनी कक्षा में घूम रहे होते हैं तो घूमते घूमते कभी क्या होता है, ये सूरज के करीब पहुंच जाते हैं और जब ये सूरज के करीब पहुंच जाते हैं तो इनमें क्या होता है कि इनकी जो हमारी जो आइस मटेरियल होता है वो कैसे हमको चमकती हुई प्रदर्शित होती है। तो यहाँ पर आपके दो पॉइंट निकल के आ रहे हैं। अगर उल्का पिंड की बात करेंगे तो वो हमें चमकदार कब दिखाई देता है, या फिर शूटिंग स्टार या फिर टूटते हुए तारे की तरह कब दिखेगा, जब वो पृथ्वी के वायुमंडल में प्रवेश करता है, ठीक है। पर क्या होता है, अगर हम धूमकेतु या फिर कॉमेट्स की बात करें तो ये इनमें जो हमको चमक दिखती है, ठीक है, वो कब दिखती है, जब ये सूरज के चारों ओर एक लंबी रेखा में घूमते हुए कई वर्षों तक जब सूर्य के समीप से गुजरते हैं तो ये गर्म होके इनमें क्या होता है, एक गैसों की फुहारें निकलती हैं और ये हमको कैसी दिखती है, चमकीली पूंछ के समान दिखने लगती है। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि अगर उल्का पिंड और धूमकेतु में अगर हम लोग यहाँ पर बात करेंगे तो हमें दो तरीके से यहाँ पर दिख जाएगा। क्यों? क्योंकि हमारे जो उल्का पिंड थे वो कैसे पृथ्वी पे आ रहे थे, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण के कारण, घर्षण के कारण जब वो हमको चमकदार दिख रहे थे, ठीक है, तो वो कैसे हमें दिख रहे थे, टूटते हुए तारे की तरह। पर अगर हम धूमकेतु की बात करें तो ये क्या करते हैं, ये ठंडी चीजों से बने होते हैं या फिर हिमानी कण से बने होने के कारण ये जलते तो नहीं है, ठीक है, पर जब ये चक्कर लगाते ही लगा, सूरज का चक्कर लगाते हैं ये, और सूरज के चक्कर लगाने के कारण क्या होता है, ये सूरज के कभी समीप पहुंच जाते हैं तो इनके जो गैसियस कण होते हैं वो सूरज की रोशनी में क्या होते हैं, चमकदार हमको दिखते हैं, जिनसे हमको क्या दिखती है, एक लंबी चमकीली पूंछ के समान यहाँ पर प्रतीत होता है। वो क्या कहलाते हैं, हमारे पुच्छल तारे या फिर धूमकेतु यहाँ पर हमारे कहलाते हैं, ठीक है। फिर हम अगर बात करते हैं, कभी-कभी ये पूंछ जो है या फिर जो हमें आप जैसे ये देख रहे होंगे, ठीक है, तो अगर हम इनकी बात करते हैं तो कुछ इस तरीके से ये हमको दिखाई पड़ते हैं, आप देख रहे होंगे फिगर में। ये क्या होता है, जब सूरज के पास से निकलते हैं तो इनकी जो गैसियस लेयर है वो कुछ इस तरीके से चमकदार तरीके से हमें प्रदर्शित होती है। पर कभी-कभी ये पूंछ लाखों किलोमीटर तक क्या हो जाती है, लंबी हो जाती है। और पुच्छल तारे को, शीर्ष को हम लोग क्या बोलते हैं, इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, क्या बोलते हैं, कॉमा बोलते हैं। क्या बोलते हैं यहाँ पर याद रखिएगा, कॉमा बोलते हैं। हेली पुच्छल तारा इनमें से ही एक है। एक पुच्छल तारे का अगर पूछ लिया जाता है कभी-कभी क्वेश्चन में कि हेली क्या है, यहाँ पर कॉमेट है या फिर क्या है हमारा आ, उल्का पिंड है, तो आप बता पाएंगे यहाँ पर ये हमारा क्या होगा, कॉमेट, या फिर अगर हम इनको क्या बोलेंगे, एक पुच्छल तारा बोलेंगे। ये 75 वर्षों के अंतराल के बाद दिखाई पड़ता है। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो ये क्या बोलेंगे, 75 वर्षों के अंतराल में ये हमको कभी-कभी ऐसा दिखाई पड़ता है। क्यों? क्योंकि ये बेसिकली सूरज का चक्कर लगाते हैं और जब सूरज का चक्कर लगाते लगाते ये कभी क्या होता है, जब सूरज के पास पहुंच जाते हैं तब ये हमको बेसिकली दिखाई देते। तो ये जो है ऐसा प्रदर्शित हमको कब होता है, 75 वर्षों में यहाँ पर होता है, ठीक है। अकॉर्डिंग टू द, ये यहाँ पर हम देख सकते हैं ये एक लाख में लगभग एक लाख धूमकेतु यहाँ पर विचरण करते रहते हैं। अकॉर्डिंग टू द हमारा astronomers there are the वन लाख हमारा comet roaming in the solar system यहाँ पर हमारा हो जाएगा क्लियर, ठीक है। तो अभी आप लोगों ने आज जो देखा उसमें सबसे पहले हमने उपग्रह की बात करी, ठीक है। उपग्रह के साथ साथ हमने उल्का पिंड की बात करी, उल्का पिंड के बाद बाद हमने धूमकेतु। उल्का पिंड क्या होंगे, पृथ्वी पे जैसे ही आएंगे तब हमको पृथ्वी के वायुमंडल में चमकदार दिखाई देंगे, उसमें पृथ्वी के अंदर में आने में, ठीक है। और अगर धूमकेतु की बात करेंगे तो ये जैसे ही सूरज के समीप पहुंचेंगे तब हमें चमकदार तरीके से प्रदर्शित होंगे, ठीक है, क्लियर हो गया। फिर हमारा अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं तो नेक्स्ट अगर हम लोग देखते हैं तो फिर हमारा क्या बचता है, क्षुद्र ग्रह, या फिर हम क्या बोलते हैं इनको, क्षुद्र ग्रह की बात करें या फिर ड्राफ्ट प्लैनेट बोले या फिर अवनांतर ग्रह या फिर इनर प्लैनेट की बात करते हैं तो ये इनर प्लैनेट्स आप अगर हमने आपको बताया था कि बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल जो है वो हमारे इनर प्लैनेट्स हैं, पर इनकी जो स्थिति होती है बेसिकली, ठीक है, अगर हम क्षुद्र ग्रह की बात करें तो ये हमारे किसमें पाए जाते हैं, आप फिगर में देख रहे होंगे कि ये हमारे जुपिटर यानी कि बृहस्पति और मार्स यानी कि मंगल के बीचों बीच पाई जाने वाली एक पतली सी लेयर होती है। ये जो आप चमकदार तरीके से इस अगर आपको फिगर में दिख रहा होगा तो ये कुछ इस तरीके से चमकदार तरीके से हमें क्या दिख रहा है, एक बेल्ट टाइप स्ट्रक्चर दिख रहा है। इनको ही हम लोग क्या बोलते हैं, क्षुद्र ग्रह। तो पहला क्वेश्चन जो बनता है क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, तो क्षुद्र ग्रह जो हमारे मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य सूर्य की परिक्रमा करने वाले क्या छोटे छोटे से कण होते हैं, ठीक है, सैकड़ों आकार के क्या होते हैं, पिंड होते हैं, उनको ही हम लोग क्या बोलते हैं यहाँ पर, क्षुद्र ग्रह बोलते हैं। क्षुद्र ग्रह कहाँ पर बेसिकली पाए जाते हैं, तो आप इनको बता सकते हैं कि जो हमारे क्षुद्र ग्रह हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य, ठीक है, कहाँ, मंगल और बृहस्पति ग्रह के यहाँ पर हमारे मध्य पाए जाते हैं, ठीक है, इस चीज को याद रखिएगा, इस ये मंगल और बृहस्पति ग्रह। तो पहला क्वेश्चन जो इसमें बनता है कि अगर आपसे पूछा जाता है कि क्षुद्र ग्रह की पोजीशन बेसिकली कहाँ पाई जाती है, तो आप बता पाएंगे कि क्षुद्र ग्रह जो बेसिकली हमारे पाए जाते हैं ये मंगल और बृहस्पति के मध्य पाए जाते हैं, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, लाखों करोड़ों क्या होते हैं, छोटे छोटे से पार्टिकल होते हैं जो कि आप बेल्ट लाइक स्ट्रक्चर फिगर में देख रहे होंगे, जो कि किसके कक्षाओं के बीच है, ये हमारा जुपिटर है, ये हमारा मार्स है, इसके मध्य में ये हमको देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। फिर ये क्या कहेंगे, इनकी अनुमानित जो संख्या है वो कितनी है, चालीस हजार के लगभग है, ठीक है। There are the estimated to be the around क्या है हमारे फोर्टी थाउजेंड है, ठीक है। इस चीज को भी याद रखिएगा कि ये एक पतली पूरी बेल्ट है जिसमें ये छोटे छोटे बेसिकली हमारे पाए जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम क्षुद्रग्रह की बात करें तो क्षुद्रग्रह जो है हमारे मंगल और बृहस्पति ग्रह के मध्य के ग्रह हैं, जो कि हमारी सूर्य की परिक्रमा करने वाले छोटे छोटे कणों से लेके सैकड़ों किलोमीटर तक के पिंड, आकाशीय पिंड है, जिनकी उपस्थिति हमारी मंगल और बृहस्पति के बीच है। अनुमानित इसकी संख्या अगर हम बात करेंगे तो कितनी होगी हमारी, चालीस हजार हो जाएगी, ठीक है। कितनी होगी, चालीस हजार यहाँ पर हमारी हो जाएगी। क्लियर हुआ। फिर इनकी उत्पत्ति, अगर इनकी उत्पत्ति की बात कर ली जाए यानी क्षुद्र ग्रह की उत्पत्ति की बात करी जाए तो इनकी उत्पत्ति ग्रहों के विस्फोट के फलस्वरूप हुई है। किसके, ग्रहों में। जब छोट ग्रहों में हमारा क्या हो रहा था, जब विस्फोट हुआ ठीक है, तो एक जो धूल हम देखते हैं कि जब भी कोई बिल्डिंग वगैरह गिरती है तो धूल का जो एटमॉस्फेयर होता है वो आसपास के इलाकों में दिखाई पड़ने लगता है। सेम इट इज यही होता है हमारे कि जब ग्रहों में विस्फोट हो रहा था तो उनमें क्या हुआ कि एक बेल्ट लाइक स्ट्रक्चर बृहस्पति और मंगल के बीच में बन गई। ठीक है, वही मंगल, उसी को ही हमने क्या बोल दिया, अपने क्षुद्र ग्रह बोल दिया। तो इनकी उत्पत्ति किस कारण से हुई, ग्रहों में विस्फोट के फलस्वरूप टूटे हुए खंडन के कारण यहाँ पर हुई। इस चीज को भी आप लोग याद रखिएगा कि अगर कोई आपसे पूछता है कि जो बृहस्पति मंगल के बीच में क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं वो कैसे बने, तो आप बता सकते हैं कि यहाँ पर हमारे ग्रहों में विस्फोट होने के कारण क्या हुआ, क्षुद्र ग्रह का निर्माण हुआ। चलिए ठीक है, क्लियर हुआ। सभी लोग जरा जल्दी से एक बार सेशन को लाइक और शेयर करते जाइएगा भाई, सभी लोग जितने लोग भी हैं। चलिए अंबुज तिवारी जी अभी भी जुड़े हुए हैं, चलिए क्लास में सब लोग लाइक और शेयर करते रहिएगा। फिर है कि जापान की यहाँ पर क्या किसकी बात हो रही है, हायाबुसा अंतरिक्ष यान ने हाल ही में कौन से इटोकावा, ठीक है, किस क्षुद्रग्रह का नाम क्या है, इटोकावा नामक क्षुद्रग्रह की मिट्टी के नमूने पृथ्वी पर भेजने में क्या हुआ, सफलता हासिल करी है। ठीक है, तो ये कहाँ का था, याद रखिएगा कि जापान के हायाबुसा अंतरिक्ष यान ने क्या किया है, इको इकोकावा नामक एक क्षुद्रग्रह था, उसके जो सैंपल्स थे बेसिकली कहाँ पर लेके आया है, वो हमारे पृथ्वी पर भेजने में सफलता हासिल करी है। ठीक है, क्लियर हुआ। तो यहाँ पर इस चीज को भी आप लोग याद रखिएगा। पृथ्वी से क्षुद्र ग्रहों की संभावित टक्कर को रोकने के लिए नासा ने भी क्या किया था, एक अक्टूबर को एक अक्टूबर को 2015 में एस्टेरॉइड यहाँ पर हमारे मिशन की शुरुआत करी थी। इस मिशन के अंतर्गत रोबोट के युक्त एक ऐसे अंतरिक्ष यान का निर्माण किया गया जो कि पृथ्वी की ओर आने में क्षुद्र ग्रहों की दिशा को परिवर्तित करने में सक्षम है। अब ऐसा इसलिए किया गया ताकि हमारे जो क्षुद्र ग्रह हैं, ठीक है, अगर वो आते हैं किसी तरीके से तो हमको क्या होगा, यहाँ पर नुकसान पहुंच सकता है हमारी पृथ्वी को। तो उन्होंने इसके लिए रीडिंग की या फिर सफलता की बात कब करी गई कि इस मिशन के अंतर्गत रोबोट के युक्त ऐसे अंतरिक्ष यान का निर्माण किया गया कि जो पृथ्वी में आने वाले क्या होगा, क्षुद्र ग्रहों की दिशा को परिवर्तित कर देगा। ठीक है, किसके द्वारा, नासा के जो अक्टूबर 2015 में एस्टेरॉयड रिडायरेक्शन मिशन की जो शुरुआत करी, यहाँ पर ये उसकी बात हो रही। फिर नासा ने 12 अप्रैल 2015 को अंतरिक्ष में स्थित एक क्षुद्रग्रह था, ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ है three one six two zero one नाम का एक मलाला यूसुफजई नामक एक नाम रखा था। ठीक है, क्या रखा था, मलाला, उसके नाम पे भी यहाँ पर एक क्षुद्रग्रह यहाँ पर रखा हुआ था। ठीक है, क्लियर हुआ। फिर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ की जो आज की जो हमारी क्लास थी बेसिकली खत्म हुई। जो भी इसमें पॉइंट बच रहे थे Solar System पे, क्षुद्रग्रह हो गया या फिर उल्कापिंड हो गया या फिर धूमकेतु हो गया या फिर हमारे क्या हो रहे थे उपग्रह, जो भी छोटे छोटे से पॉइंट्स थे आज हमने सारे ही इनको क्लियर कर दिया। अब यहाँ से हमारा क्या होगा, Solar System, बेसिकली यहाँ पर Solar System से रिलेटेड जो भी टॉपिक या फिर जो क्वेश्चंस बन रहे थे वो यहाँ पर खत्म हो चुके हैं। तो कल हम जो स्टार्ट करेंगे पृथ्वी की गतियों के बारे में, यानी कि मोशंस ऑफ अर्थ पे देखेंगे कि उससे रिलेटेड थ्योरी या फिर उससे उपस्थिति कैसे हुई। तब तक आप लोग सेशन को लाइक और शेयर करिएगा और सारी ही क्लासेस को एक एक करके देखिएगा, सारी ही पीपीटी में जो भी क्वेश्चन रिपीट हुए हैं वो सारे ही यहाँ पर आपकी पीपीटी में दिखे हैं, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।